नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Neeraj sir में। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप सभी लोग अपनी तैयारी में पूरी ईमानदारी के साथ व्यस्त होंगे। तैयारी आप लोग मित्रों उत्तर प्रदेश पुलिस की कर रहे हैं, जिसका पेपर कब लगा हुआ है आप जानते हैं कि टोटल पाँच डेट दी गई हैं। इसमें तेईस तारीख, चौबीस तारीख, पच्चीस तारीख और तीस तारीख के साथ इकतीस अगस्त का भी डेट है। तो इसमें आपका पेपर लगा है और जब इसमें आप बेहतर करेंगे मित्रों तभी आप फाइनली अपनी परीक्षा पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ये जो साठ हज़ार दो सौ चवालीस पदों पर भर्ती है इसे आप क्रॉस कर पाएंगे। इसमें सिलेक्शन का मार्ग प्रशस्त होगा तभी जब आप परीक्षा में बेहतर करेंगे। हमें उम्मीद है आप लोग पेपर खूब बढ़िया से तैयारी किए होंगे। आप तैयारी कहीं भी कर रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टेस्ट यहाँ लगा सकते हैं। टेस्ट से आपका जो है एक्यूरेसी चेक हो जाता है, कितने क्वेश्चंस आपके सही जा रहे हैं। आज एक मैराथन टाइप की क्लास हम ले रहे हैं और इस मैराथन क्लास में आप लोग पार्टिसिपेट करिएगा। 180 प्लस क्वेश्चंस रहने वाले हैं यहाँ पे और सभी के सभी जीएस के रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, जिसमें आपका history, polity, economy, geography, science, current affairs, UP special, संविधान, यही सब आपका चलता है मित्रों। तो यही सब क्वेश्चंस यहाँ पे रहने वाले हैं। हमें उम्मीद है आप पेन पेपर उठाए होंगे। एक छोटी सी सूक्ति के साथ क्लास स्टार्ट करते हैं। सब्र रखो, अभी मेहनत जारी है, वक्त खुद कहेगा अब तेरी बारी है। तो आज मित्रों वक्त बदलने का टाइम है। निश्चित रूप से आप समय दीजिएगा, अच्छे से मेहनत करिएगा, सब बढ़िया होगा, सब अच्छा होगा। आइए क्लास स्टार्ट करते हैं।
आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य यूनेस्को की अमूर्त विरासत सूची में शामिल है? नाम झूमर का है, छाऊ का है, दिलखई का है और फुगड़ी का नाम दे दिया गया। यूनेस्को की अमूर्त विरासत सूची में कौन सा नृत्य शामिल है, आपसे ये पूछा गया है। सही जवाब की अगर बात करते हैं, राइट आंसर छऊ के साथ बनेगा। आपको सही जवाब यहाँ सी के साथ गोला काला करना है। आगे चला जाए दो नंबर क्वेश्चन से, आपसे कह रहा है गेटवे ऑफ उत्तर प्रदेश किस नगर को कहा जाता है? गेटवे ऑफ उत्तर प्रदेश जो कहा जाएगा नोएडा को, हाथरस को, गाजियाबाद को या फिर मथुरा को, किसे कहते हैं मित्रों? तो आप जानते हैं गेटवे ऑफ उत्तर प्रदेश जिस नगर को कहा जाता है वो नगर आपका जिला गाजियाबाद है। राइट आंसर्स गाजियाबाद के साथ लगा लो, B is the right answers बना लो। आगे चला जाए तीन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, पूछा जा रहा है गोदावरी नदी महाराष्ट्र के किस जिले से निकलती है?
नाम कोल्हापुर का है, सांगली का है, नासिक का है और सोलापुर का नाम दिया गया। गोदावरी नदी की बात हो रही है, महाराष्ट्र से इसका उद्गम है, कौन सा जिला सही जवाब बनेगा? तो नासिक जिला राइट आंसर्स बनेगा मित्रों। राइट आंसर्स आपको बी के साथ लगाना है, B is the right answers बना लेना है। और आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपका आता है, चार नंबर है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, सही युग्म का चयन करना है। सही युग्म की अगर बात करते हैं, चार चार ऑप्शंस दे दिए गए हैं, आपसे पूछा जा रहा है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान देहरादून है? नहीं, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान देहरादून नहीं है। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान सलेमपुर है? नहीं। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर में है? हाँ ये है। जबकि केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कानपुर दिया गया। ये सभी विकल्प गलत हैं, केवल एक ऑप्शन शुष्क क्षेत्र वाला जो अनुसंधान केंद्र है ये आपके राजस्थान के जोधपुर में है। तो राइट आंसर सी के साथ लगाओ मित्रों, C is the right answer बना लो। और आगे चलें, अगला क्वेश्चन आपका आता है, पांच नंबर है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, कह रहा है उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? नाम यूनाइटेड प्रोविंस का आया है, आर्य प्रदेश का आया है, अवध प्रांत का आया है और उत्तरी प्रांत का नाम दिया गया। यूपी को आप पहले पूरब में क्या नाम देते थे? तो पहले इसे यूनाइटेड प्रोविंस कहा जाता था, आगे चल करके उत्तर प्रदेश बनता है। तो सही जवाब आप फर्स्ट के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन छह नंबर आएगा, पूछा गया झिंझिया नृत्य की उत्पत्ति भारत के डाटाडाट राज्य से हुई है। आपसे झिंझिया नृत्य के बारे में पूछा गया कि भारत के कौन से राज्य में झिंझिया नृत्य आता है। नाम गुजरात का है, राजस्थान का है, बिहार का है और पश्चिम बंगाल का नाम दे दिया गया। आपसे झिंझिया नृत्य के बारे में पूछा गया। झिंझिया नृत्य की अगर उत्पत्ति पूछी जाए मित्रों तो जहां की गोदना एक बहुत अच्छी लोक कथा है, लोक प्रथा है, वहीं का है झिंझिया नृत्य, यानी सही जवाब बिहार बनेगा। तो राइट आंसर्स आपको बिहार के साथ देना है, B is the right answers लगाना है। आगे चला जाए तो सात नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे आता है, पूछा गया क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश राज्य का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से होना चाहिए, सबसे बड़ा जिला होना चाहिए। जालौन, हरदोई, सोनभद्र और लखीमपुर खीरी का नाम दिया गया। आपसे क्षेत्रफल के बारे में पूछा गया। अब उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से जो सबसे बड़ा जिला बनता है वो लखीमपुर खीरी बनता है। तो राइट आंसर्स आपको यहाँ डी के साथ देना है, D is the right answer फिलहाल बना लेना है। और आगे चलें तो अगला क्वेश्चन आठ नंबर आता है, आपसे कह रहा है भारत रत्न का सम्मान पाने वाले खेलों के पहले व्यक्ति हैं।
नाम दिया गया मिल्खा सिंह का, दारा सिंह का, सुनील गावस्कर का और सचिन तेंदुलकर का। भारत रत्न मिला हो, खेल से संबंध रखते हो, पहला व्यक्ति भी हो, उनका नाम क्या होगा? तो जिन्हें क्रिकेट का भगवान कहा जाता है मित्रों, वही सचिन तेंदुलकर राइट आंसर्स हैं। तो आपको सही जवाब यहाँ डी के साथ लगाना है। D is the right answers finally बना लेना है। नौ नंबर क्वेश्चन पे चलें तो उत्तर प्रदेश में नागों का प्रधान केंद्र कौन सा था? नागों का प्रधान केंद्र सारनाथ है, तक्षशिला है, कौशाम्बी है या फिर मथुरा है? यूपी में नागों का जो प्रधान केंद्र होता है, मुख्य केंद्र होता है, वो आपका कौशाम्बी है। तो आप राइट आंसर्स मित्रों यहाँ जब लगाओगे तो कौशाम्बी राइट आंसर्स बनेगा, बी के साथ सही जवाब लग जाएगा। और आगे चलें, अगला क्वेश्चन दस नंबर आता है, आपसे पूछा जा रहा है उत्तर प्रदेश पंचायती राज एक्ट पर गवर्नर जनरल द्वारा हस्ताक्षर कब किया गया? आपसे कह रहा है यूपी का जो पंचायती राज एक्ट था उस पर गवर्नर जनरल अपना हस्ताक्षर कब करते हैं? सात दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस का डेट दिया गया है, दस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस का डेट दिया गया, सात जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस का डेट दिया गया और उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस का डेट दिया गया। चारों विकल्प पढ़ोगे तो दो बार अड़तालीस, दो बार सैंतालीस का नाम आया है, यानी अड़तालीस सैंतालीस में आंसर है। अब दिसंबर है कि जनवरी है या मार्च है, ये देखना जरूरी है। मित्रों अगर देखा जाए तो राइट आंसर सात दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस बनेगा। सही जवाब आपको फर्स्ट के साथ लगाना पड़ेगा, A is the right answer से यहाँ बनाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर है, कह रहा है चक्षुष प्रदर्शन एकक में प्राथमिक रंग होते हैं, लाल पीला नीला होता है, लाल हरा नीला होता है, लाल सफेद नीला होता है या फिर लाल हरा पीला होता है। चक्षुष प्रदर्शन एकक में प्राथमिक रंग आपका कौन सा है मित्रों? तो लाल हरा और नीला फाइनली आपके प्राइमरी रंग की श्रेणी में है। तो लाल हरा नीला आपके चक्षुष यानी आंख के प्रदर्शन में एकक रंग यही बनेंगे। सही जवाब बी के साथ गोला काला करना मित्रों। आगे चला जाएगा, आपका ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आता है, पूछा गया हाल ही में भारत ने निशक्तता क्षेत्र में सहयोग के लिए निम्नलिखित में से किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? नाम इंग्लैंड का आया, ऑस्ट्रेलिया का आया, चीन का आया और साउथ अफ्रीका का नाम दिया गया। हाल ही में भारत ने निशक्तता क्षेत्र में सहयोग के लिए कौन से देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया मित्रों? तो वो देश अपना इंग्लैंड है। सही जवाब इंग्लैंड के साथ लगा लो, सही जवाब आप बी के साथ बना लो, B is the right answers लगा लो। और आगे चलें, अगला क्वेश्चन थर्टीन नंबर आएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन से आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन पाकिस्तान के पहले राष्ट्रपति रहे हैं? नाम अयूब खान का है, याहया खान का है, जुल्फिकार अली भुट्टो का है और इस्कंदर मिर्जा का नाम दिया गया। पाकिस्तान के पहले राष्ट्रपति के रूप में जिनका नाम आता है, जब राष्ट्रपति का नाम आए मित्रों तो इस्कंदर मिर्जा लगाइएगा। सही जवाब आप यहाँ डी के साथ बनाइएगा, D is the right answer बनेगा।
अगला क्वेश्चन फोर्टीन नंबर आएगा। आपसे कह रहा है केरल में फसल की कटाई पर कौन सा उत्सव मनाया जाता है? केरल में फसल की कटाई पे कौन सा उत्सव, लोहड़ी होता है, ओणम होता है, पोंगल होता है या फिर बैसाखी होता है? तो मित्रों केरला में जब फसल कटाई होती है उस टाइम ओणम त्योहार मनाया जाता है। राइट आंसर सी के साथ लगा लो, C is the right answer बना लो। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर आएगा। आपसे कह रहा है उत्तरायण के पहले दिन कौन सा त्योहार मनाया जाता है? नाम वट पूर्णिमा का है, ओणम का है, गुरु पूर्णिमा का है और पोंगल का नाम दिया गया। उत्तरायण के पहले दिन कौन सा त्योहार मनाया जाता है? तो उत्तरायण के पहले दिन पोंगल मनाया जाता है मित्रों। राइट आंसर्स पोंगल दे देना, डी के साथ आंसर्स लगा लेना। सोलह नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया छियानबेवां अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन महाराष्ट्र के किस जिले में शुरू हुआ? नाम वर्धा का है, नासिक का है, नागपुर का है और बंबई का नाम दे दिया गया। आपसे कह रहा है नाइन्टी सिक्सवां छियानबेवां अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन महाराष्ट्र के कौन से जिले में हुआ? तो जिला का नाम महाराष्ट्र में वर्धा बनेगा जहां ये आयोजन हुआ है। सही जवाब आप फर्स्ट के साथ लगा लो, A is the right answer बना लो मित्रों। आगे चलें, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, तीस जनवरी 2023 को साइंस की 20 इंसेप्ट्स मीटिंग में किस स्थान पे आयोजित हुई? आपसे कह रहा है 30 जनवरी 2023 को साइंस की 20 इंसेप्टेंस मीटिंग्स जो है वो कौन से स्थान पे बुलाई गई थी? तो वो पौंडीचेरी में बुलाई गई थी मित्रों। लद्दाख, पौंडीचेरी, जम्मू कश्मीर और चंडीगढ़ ऑप्शंस दिया गया, जिसमें पौंडीचेरी आपका आंसर्स बनेगा। तो सी के साथ आपको यहाँ राइट आंसर्स बनाना है। 18 नंबर क्वेश्चंस पे चलते हैं। कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा जंतु जो है वो कीट नहीं है? नाम खटमल का है, मकड़ी का है, मच्छर का है और मक्खी का नाम दिया गया। कौन सा जंतु आपका कीट की श्रेणी में नहीं आता है? तो मकड़ी आपके कीट की श्रेणी में नहीं है। सही जवाब सी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन आपका 19 नंबर आता है मित्रों, आपसे क्या कह रहा है, इंग्लिश चैनल तैर करके पार करने वाली पहली महिला कौन थी? नाम एक भारतीय का है, एक ब्रिटिश का है, एक फ्रांसीसी का है, एक अमेरिकी का नाम दिया गया। इंग्लिश चैनल तैर करके पार करने वाली जो पहली महिला बनेगी वो एक भारतीय बनेगी। तो राइट आंसर्स आपको फर्स्ट के साथ देना पड़ेगा, A is the right answers बनाना पड़ेगा। 20 नंबर क्वेश्चंस पे चलें तो कह रहा है जब लोहे में जंग लगता है तो उसका भार बढ़ता है, उतना ही रहता है, घटता है या फिर अनुमेय है। मित्रों जब लोहे में जंग लगता है तो उसका भार फाइनली बढ़ता है, इसलिए राइट आंसर्स जब लगाना तो फर्स्ट के साथ लगाना, A is the right answers बनाना। अगला क्वेश्चन 21 नंबर आएगा। पूछा गया प्रोटीन के निर्माण में किस तत्व की आवश्यकता होती है? नाम जिंक का है, पोटेशियम का है, कॉपर का है और नाइट्रोजन का नाम दिया गया। प्रोटीन के निर्माण में कौन सा तत्व आवश्यक है? तो उस तत्व को लोग नाइट्रोजन कहते हैं, इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आए तो नाइट्रोजन बताओ, डी के साथ राइट आंसर्स लगाओ। अगला क्वेश्चन 22 नंबर आएगा, आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
पूछा गया मुंशी प्रेमचंद्र ने निम्नलिखित में से कौन सा लिखा है ग्रंथ? कामायनी, चिदम्बरा, यम और सेवा सदन का नाम दिया गया। मुंशी प्रेमचंद्र ने कौन सा ग्रंथ लिखा है मित्रों? अगर ग्रंथ लिखने की बात आए तो इन चारों ऑप्शंस में सेवा सदन के साथ आंसर्स देना, D is the right answers फिलहाल लगा लेना। D is the right answer जाएगा। 23 नंबर क्वेश्चन आएगा। पूछा जा रहा है कांसा निम्नलिखित में से किसका मिश्र धातु है? तांबा और जस्ता का, तांबा और टिन का, टिन और जस्ता का या फिर लोहा और जस्ता का। कांसा निम्नलिखित में से किसका मिश्र धातु है? तो मित्रों जब कांसा की बात आए तो तांबा प्लस टिन इक्वल टू कांसा बनता है। सही जवाब सी के साथ लगाना है, C is the right answer लगा लो। अगला क्वेश्चन 24 नंबर आ जाएगा। आपसे क्या कह रहा है 24? पानी में हवा का बुलबुला, पानी में हवा का बुलबुला व्यवहार करता है उत्तल लेंस की भांति, अवतल लेंस की भांति, उत्तल दर्पण की भांति या फिर अवतल दर्पण की भांति। पानी में जो हवा का बुलबुला है मित्रों वो कैसा व्यवहार करेगा? तो वो अवतल दर्पण की भांति व्यवहार करेगा। अवतल दर्पण, अरे नहीं भाई, ये उत्तल लेंस यानी अवतल लेंस की भांति ये व्यवहार करेगा। तो सही जवाब बी के साथ लगाओ, B is the right answers बनाओ। दैनिक जीवन के प्रयोग से संबंधित खूब ज्यादा क्वेश्चंस मित्रों पूछा जाता है परीक्षाओं में, तो ये क्वेश्चंस मिलते हैं हर परीक्षा में, चाहे आप आईएएस की तैयारी करो, पीसीएस की करो, या फिर आप समीक्षा अधिकारी, पुलिस या रेलवे, आरपीएफ, किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, दैनिक जीवन से संबंधित क्वेश्चन साइंस के पूछे ही जाते हैं। अगला क्वेश्चन 25 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है शाहजहां द्वारा नहीं बनवाया गया था? शाहजहां ने नहीं बनवाया। शालीमार गार्डन, लाल किला, बुलंद दरवाजा या फिर जामा मस्जिद दिल्ली। अगर पूछा जाए कि कौन सा इसमें स्थापत्य कला का नमूना शाहजहां ने नहीं बनवाया, तो एक दरवाजा है बुलंद दरवाजा, जो गुजरात विजय के उपलक्ष्य में फाइनली अनपढ़ राजा अकबर के द्वारा बनवाया गया था। तो यही सही जवाब होगा। सी के साथ राइट आंसर्स गोला काला करो। अगला क्वेश्चन 26 नंबर आएगा। आपसे पूछा जा रहा है अवध के निम्नलिखित नवाबों में से किसने लखनऊ में बड़ा इमामबाड़ा बनवाया था? नाम आसफाउद्दौला का है, आसिफ जहां मिर्जा का है, शुजाउद्दौला का है और यामिन उद्दौला का नाम दे दिया गया। बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ में कौन बनवाता है मित्रों? तो आप जैसे इमामबाड़ा में प्रवेश करेंगे आपको दाहिने साइड में एक पट्टिका नजर आएगी, उस पर साफ-साफ नाम लिखा हुआ है आसफ उद्दौला। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ, A is the right answers बनाओ। अगला क्वेश्चन आपका 27 नंबर आ रहा है।
पूछा जा रहा है, सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किसका निर्माण नहीं किया था? नाम आगरा का किला है, फतेहपुर सीकरी का किला है, दिल्ली का जामा मस्जिद है या फिर बुलंद दरवाजा है। अकबर ने कौन सा निर्माण नहीं करवाया मित्रों? तो अकबर ने दिल्ली का जामा मस्जिद नहीं बनवाया है। सही जवाब आप सी के साथ लगाओ, C is the right answers बनाओ। आगे चला जाए, अगला क्वेश्चन आएगा 28 नंबर होगा। पूछा जा रहा है मध्य रेलवे के महाप्रबंधक के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? नाम अनिल कुमार लाहोटी का आया है, नरेश लालवानी का आया है, विनय कुमार त्रिपाठी और प्रकाश जाधव का नाम दिया गया। मध्य रेलवे के महाप्रबंधक के रूप में कौन अपना कार्यभार संभाला है? तो नरेश लालवानी राइट आंसर्स हैं। सही जवाब मित्रों बी के साथ लगा लो, B is the right answers बना लो। करंट अफेयर्स के क्वेश्चन से मित्रों बदलते रहते हैं तो इन्हें बार बार देखते रहना है। अगला क्वेश्चन 29 नंबर है, पूछा गया निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ तेईस में गठित स्वराज पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक रहा है? स्वराज पार्टी कब अस्तित्व में आती है? उन्नीस सौ तेईस में आती है। क्या इसके संस्थापक सदस्यों में सी आर दास रहे, बाल गंगाधर तिलक रहे, जवाहरलाल नेहरू रहे और सुभाष चंद्र बोस रहे? तो आपको यहाँ चारों ऑप्शंस में जो आंसर्स मिलान करना है वो सी आर दास के साथ लगाना है। राइट आंसर्स मित्रों फर्स्ट के साथ बनाना होगा। अगला क्वेश्चन तीस नंबर आएगा। पूछा जा रहा है किसी राज्य में अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सामान्यतया अधिकतम कितनी अवधि के लिए लगाया जा सकता है? तीन सौ छप्पन के अकॉर्डिंग राष्ट्रपति शासन एक वर्ष लगेगा, तीन वर्ष लगेगा, दो वर्ष लगेगा या फिर छह माह लगेगा। मित्रों आप जानते हैं कि कोई भी राज्य में अगर आपको राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन के अकॉर्डिंग लगाना है तो आप जो मैक्सिमम लगा पाओगे वो तीन वर्ष के लिए लगा पाओगे। केंद्र सरकार अनुशंसा कर दे, फाइनली राष्ट्रपति शासन लग जाए, सही जवाब सी के साथ बना लो, एक बार में तीन साल तक मैक्सिमम आप लगा सकते हो। सी के साथ आंसर्स लगा लो। अगला क्वेश्चन थर्टी वन नंबर आता है। पूछा जा रहा है जम्मू कश्मीर का संविधान कब लागू हुआ था? नाम 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन का है, 26 जनवरी 1950 का है, 1 अगस्त 1950 का है या फिर इनमें से कोई नहीं। जम्मू कश्मीर का एक अलग विधान था, आप जानते हैं संविधान था जो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। राइट आंसर बी के साथ लगा लो। हालांकि अब तो आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य के दर्जे से हटा लिया गया, अब एक केंद्र शासित प्रदेश नहीं रहा, यहाँ का अलग झंडा अलग संविधान भी हटा लिया गया। तो जो आपका स्पेशल था पूरा उसको हटाने का काम इन्हीं का रहा है, 370 हटाने का काम इन्हीं का रहा। तो सही जवाब बी के साथ लगा लो, लेकिन क्वेश्चन अभी भी आपको मिलेंगे, परीक्षाओं में देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन बत्तीस नंबर है, किस वर्ष शिवाजी को छत्रपति का ताज पहनाया गया था? कौन से वर्ष में शिवाजी छत्रपति बने थे? नाम 1608 का है, 1674 का है, 1646 का है और 1610 का नाम दिया गया। कौन सा वर्ष है जब शिवाजी को छत्रपति का ताज पहनाया गया? तो वो सन मित्रों 1674 का है। सही जवाब आपको सी के साथ लगाना है, C is the right answer बनाना है। अगला क्वेश्चन 33 नंबर आएगा। आपसे कह रहा है किसे उपराष्ट्रपति किसे उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार प्रवीण शर्मा जी हैं, पंकज कुमार जी हैं, अजय कुमार श्रीवास्तव जी हैं या फिर विक्रम देव दत्त जी हैं। आप जानते हैं कि पंकज कुमार सिंह को उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। अजीत डोभाल तो आप जानते हैं कि मेन सुरक्षा सलाहकार हैं। तो सही जवाब बी के साथ लगा लो, B is the right answers बना लो। अगला क्वेश्चन थर्टी फोर नंबर आएगा। पूछा गया इनमें से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप है? नाम भवानी द्वीप का है, श्रीरंगम द्वीप का है, अगत्ती द्वीप का है और मांजुली द्वीप का नाम दिया गया। कौन सा है जो विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप है मित्रों? तो मांजुली द्वीप सही जवाब बनता है। राइट आंसर आपको यहाँ पे डी के साथ बिठाना पड़ेगा, D is the right answers लगा लो। अगला क्वेश्चन हम 35 नंबर सॉल्व करते हैं। विश्व की मुद्राओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है या सही सुमेल ढंग से मेल खाता है? नाम रूसी रूस का यूएन दिया गया, म्यांमार का क्वाद दिया गया, भूटान का पेसो दिया गया और चीन का रूबल दिया गया। आपसे मुद्रा और देश के बारे में क्वेश्चंस पूछा गया। म्यांमार में क्वाद चलता है मित्रों, तो एकदम सही जवाब म्यांमार का क्वात है, आप जानते हैं म्यांमार म्यांमार म्यांमार, तो आपने क्वात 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 आंसर्स फाइनली लगा लिया है। क्वात आंसर्स बनाओ म्यांमार के साथ। और आगे बढ़ा जाए मित्रों तो आगे कहा जाता है थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी केवल रबी की फसलें हैं? आपसे कह रहा रबी की फसल कौन सी है? मक्का और मटर है, जौ और चना है, धान और कपास है, गेहूं और जौ है। केवल रबी की जो फसल है मित्रों वो आपकी जौ और चना है इसमें से, तो राइट आंसर्स आप बी के साथ लगा लो, B is the right answers बना लो। और आगे चलें तो अपना अगला क्वेश्चन आएगा, थर्टी सेवन नंबर है। आपसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा शहर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है? नाम डर्विन का है, ब्रिस्बेन का है, पार्थ का है और होबार्ट का नाम दिया गया। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? तो सभी ऑप्शंस पढ़ने के बाद जो ऑस्ट्रिया है उसकी राजधानी तो वियना है, आप जानते हैं, लेकिन जो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया है उसकी राजधानी पार्थ है। तो राइट आंसर आप पर्थ के साथ लगाओ, बी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन थर्टी एट नंबर है, आपसे क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? कौन सही सुमेलित है? ऑप्शंस दिया गया, काला बैसाखी शरद ऋतु की हवाएं हैं, व्यापारिक हवाएं शीतकालीन बर्फीली तूफान है, लू गर्म हवा है या फिर लू शीत ऋतु की तूफानी हवा है। पूछा गया कौन सही सुमेलित है। मित्रों सही सुमेल की अगर बात करते हैं तो आपने लू सुना होगा, अक्सर गांव में भी इसका बात आता है कि भाई लू चल रहा है, लू यानी गर्म हवा चल रही है तो आप घरों में रहो। सही जवाब लू गर्म हवा एकदम परफेक्ट बैठ रहा है, वही सही सुमेल है। तो सी के साथ आंसर्स लगा लो। अब पहला क्वेश्चन कह रहा है, कर्नाटक की कौन सी प्रसिद्ध कला नृत्य, संगीत, संवाद, वेशभूषा, श्रृंगार और मंच शिल्प को सम्मिश्रित कर एक अद्भुत अनुभव प्रस्तुत करता है? नाम यक्षगान का दिया गया, कथकली का दिया गया, किलारी पेट्टू का दिया गया और ओट्टम थलल्लू का नाम आपके स्क्रीन पे दे दिया गया। कर्नाटका की वो प्रसिद्ध कला है जिसमें नृत्य भी है, संगीत भी है, संवाद भी है, वेशभूषा भी है और श्रृंगार भी है। मित्रों ये सब देखा जाए तो यक्षगान में है। राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन हम दो नंबर सॉल्व करते हैं। प्रश्न संख्या दो की बात आएगी। आपसे पूछा जा रहा है क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा है? नाम बलिया का है, वाराणसी का है, अलीगढ़ का है और भदोही यानी संत रविदास नगर का नाम दे दिया गया। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला जो बनता है वो खीरी लखीमपुर बनता है। सबसे छोटा पूछा गया तो इन चारों ऑप्शंस में आपको भदोही के साथ आंसर्स देना पड़ेगा। D is the right answers लगाना पड़ जाएगा। आगे चलेंगे। अगला क्वेश्चन तीन नंबर है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का मुख्यालय जो है वो कौन से शहर में स्थित है? नाम पुणे का है, मुंबई का है, नई दिल्ली का है और कोलकाता का नाम दिया गया। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है, वो कहाँ पे है मित्रों? तो मुख्यालय की जब बात आएगी तो नई दिल्ली आंसर्स बनेगा। राइट आंसर्स बी के साथ बनाना पड़ जाएगा। B is the right answers लगाएंगे। अगला क्वेश्चन चार नंबर आएगा। प्रश्न संख्या चार की बात करते हैं। आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कालिदास का कार्य है? नाम कुमार संभवम का है, मालती माधव का है, कीर्तार्जुनियम का है और कीर्तार्जुनियम और कुमार संभवम दोनों का है। आपसे पूछा गया कौन सा कालिदास का कार्य है? मित्रों अगर कालिदास के कार्य की बात करते हैं, चारों ऑप्शंस पढ़ोगे तो कुमार संभवम आपका राइट आंसर्स बैठेगा। सही जवाब आपका फर्स्ट के साथ बनेगा। A is the right answers लगा लो। आगे चलते हैं, पांच नंबर क्वेश्चन आता है। पूछा गया आपसे ढेमसा किस राज्य की आधिकारिक लोक नृत्य है? नाम कर्नाटका का है, महाराष्ट्र का है, राजस्थान और आंध्र प्रदेश का नाम दिया गया। ढेमसा किस राज्य की आधिकारिक लोक नृत्य है मित्रों? अगर ढेमसा की बात आएगी तो राइट आंसर आपको दक्षिण भारत का आंध्र प्रदेश देना पड़ेगा। सही जवाब डी के साथ बनाना पड़ेगा। D is the right answer लगा लो। आगे चला जाएगा, छह नंबर क्वेश्चन से पूछा जा रहा है उत्तर प्रदेश राज्य में हिंदी के अलावा और कौन सी भाषा बोली जाती है? नाम पंजाबी का है, बंगाली का है, उर्दू का है और उपयुक्त सभी का नाम दिया गया। यूपी में पूछा जा रहा है और कौन सी भाषा बोली जाती है, ये नहीं कहा गया सेकंड जो है ऑफिशियली लैंग्वेज कौन सी है। अगर सेकंड ऑफिशियली लैंग्वेज पूछा जाता तो उर्दू बनता। पूछा जा रहा है बोली जा रही है तो बोलने में पंजाबी भी बोलते हैं लोग, बंगाली भी बोलते हैं, उर्दू भी बोलते हैं, इसलिए यहाँ पे जो राइट आंसर्स बनेगा वो डी के साथ बनेगा, याद रखना। D is the right answers लगा लो। आगे चलें, अगला क्वेश्चन सात नंबर आएगा। प्रश्न संख्या सात की बात हो रही है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा रंग सम्मिश्रण दिन और रात के समय सर्वाधिक सुविधाजनक होता है। नाम दिया गया नारंगी और नीला का, पीला और नीला का, श्वेत और काला का, लाल और हरा का। आपसे पूछा जा रहा है कौन सा रंग है जो सम्मिश्रण दिन और रात के समय मैक्सिमम सुविधाजनक होता है मित्रों। तो लाल और हरा जो है वो ज़्यादा सुविधाजनक है, इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आएगी तो डी के साथ आप आंसर्स लगा लेना, D is the right answers बना लेना। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन आता है आठ नंबर क्वेश्चन से, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। अट्ठारह कैरेट सोने का शुद्ध जो स्वर्ण का अनुपात होता है वो क्या होता है? सौ प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत, पचहत्तर प्रतिशत या फिर साठ प्रतिशत। मित्रों आप जानते हैं सोने की जो सौ प्रतिशत वैल्यू है वो चौबीस कैरेट होती है, चौबीस कैरेट सौ परसेंट है। अट्ठारह का मान पूछा जा रहा है, अब चौबीस का अठारह कितना है आप जानते हैं, अठारह चौबीस का तीन बटा चार भाग है, यानी एक बटा चार भाग की वैल्यू कितनी आएगी, छह आएगी। एक बटा चार आपका क्या हो गया मित्रों, छह हो गया ना, छह तिया अठारह, तो छह मतलब एक बटा चार, सौ का एक बटा चार मतलब पच्चीस, पच्चीस हटा दो पचहत्तर बचेगा। सही जवाब आपका सी के साथ बनेगा। सीधे आपके 18 कैरेट सोने की शुद्धता पूछी जाए पचहत्तर परसेंट लगाना, 18 में छः और घटा दो बारह प्रतिशत में पूछा जाए तो 12 कैरेट सोने की शुद्धता 50 परसेंट होगा। आपसे 6 कैरेट शुद्धता के बारे में पूछा जाए तो आप 25 परसेंट लगाना, इस टाइप से 24 कैरेट पूछा जाए तो आप 100 परसेंट लगाना। समझ में आ गई बात? हमें उम्मीद है सारी बातें समझ में आ रही होंगी। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन नौ नंबर आएगा। प्रश्न संख्या नौ की अगर बात करते हैं तो आपसे कह रहा है मित्रों, तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया गया है? नाम मुंबई का है, भुवनेश्वर का है, अहमदाबाद का है और जयपुर का नाम दिया गया। तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का जो आयोजन है वो कहाँ किया गया है? अहमदाबाद में। तो राइट आंसर अहमदाबाद दो, बी के साथ आंसर्स लगाओ। आगे चलेंगे, दस नंबर क्वेश्चन आएगा। आपसे कह रहा है भारत में प्रथम कोयला खान कहाँ खोदी गई थी? नाम रानीगंज का है, आसनसोल का है, धनबाद और झरिया का नाम दिया गया। भारत की पहली कोयला खान, भारत की पहली कोयला खान कहाँ खोदी गई थी मित्रों? तो रानीगंज में सबसे पहले खुदाई हुई थी। राइट आंसर्स रानीगंज के साथ देना है, first is the right answers लगा लेना है। और आगे चला जाए, ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आता है। पूछा जा रहा है बौद्ध धर्म का वज्रयान शाखा का उदय उत्तर प्रदेश में कहाँ हुआ? नाम बुंदेलखंड का है, इलाहाबाद का है, सारनाथ और मथुरा का नाम दिया गया। बौद्ध धर्म का वज्रयान शाखा का जो उदय है उत्तर प्रदेश में सारनाथ में होता है मित्रों। तो राइट आंसर सारनाथ देना पड़ेगा, बी के साथ आपको राइट आंसर बनाना पड़ेगा। और आगे चला जाए, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे है। कह रहा है रात्रि में पेड़ के नीचे सोना हानिकारक है क्योंकि पेड़ छोड़ते हैं oxygen, carbon dioxide, carbon monoxide और सल्फर डाइऑक्साइड का नाम दिया गया। रात्रि में पेड़ क्या छोड़ते हैं मित्रों? तो CO2 छोड़ते हैं, CO2 छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं और दिन में वो ऑक्सीजन देते हैं। तो सही जवाब आप बी के साथ लगाओ, B is the right answers बना लो मित्रों। अगला क्वेश्चन देखा जाएगा तो अगला क्वेश्चन आपका तेरह नंबर है। क्या कह रहा है थर्टीन नंबर? क्रंचफिश के साथ साझेदारी में किस बैंक ने एक ऑफलाइन डिजिटल भुगतान पायलट प्रोजेक्ट्स ऑफलाइन पे, ऑफलाइन पे जो है लॉन्च किया है? वो एक्सिस बैंक ने लॉन्च किया, एस बैंक ने लॉन्च किया, एच डी एफ सी ने लॉन्च किया या फिर आई सी आई सी आई बैंक ने लॉन्च किया। ऑफलाइन पे की अगर बात करते हैं मित्रों तो ये H D F C bank का है। राइट आंसर्स आपको बी के साथ लगाना है, B is the right answers बना लेना है। और आगे चला जाएगा, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन आएगा। पूछा जा रहा है स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष कौन थे? नाम न्यायमूर्ति बी के सुंदरम का आया है, न्यायाधीश टी वेंकटैया रमन अय्यर का आया है, नाम श्री एम सी सीतलवाड़ का आया है और न्यायाधीश जे एल कपूर का नाम आया है। भारत के पहले हों, विधि आयोग के अध्यक्ष हों, उनका जो नाम होगा वो सीतलवाड़ होगा, तो एम सी सीतलवाड़ सही जवाब बनेगा। राइट आंसर्स मित्रों आपको सी के साथ लगाना पड़ जाएगा। C is the right answers लगा लो। और आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, जल में कठोरता किसकी उपस्थिति के कारण आ जाती है? कैल्शियम और सोडियम के क्लोराइड, कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड, कार्बन मोनोडाइऑक्साइड और हाइड्रोजन के साथ या कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के साथ। जल में जो कठोरता आती है वो किसकी उपस्थिति के कारण आती है मित्रों? तो कैल्शियम और मैग्नीशियम के अगर ऑक्साइड जल में आ गए हैं तो थोड़ा कठोर हो जाएगा जल। राइट आंसर आपको बी के साथ लगाना पड़ेगा, B is the right answer बनाना पड़ेगा। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन 16 नंबर आता है। पूछा गया किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया? नाम उन्नीस सौ सैंतीस का है, अठारह सौ छप्पन का है, 1935 और 1961 का नाम दिया गया। कौन से सन में उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रांत हो जाता है? तो उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रांत 1937 में बनता है मित्रों। राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाना है, A is the right answer बनाना है। अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर आएगा। पूछा गया उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ सर्वप्रथम किस नगर से हुआ? नाम लखनऊ का है, इलाहाबाद का है, मेरठ का है और कानपुर का नाम दिया गया। उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो स्टार्टिंग है, आरंभ है, वो कहाँ से होता है? तो आप जानते हैं क्रांति नगरी मेरठ से स्टार्ट होता है। सही जवाब मेरठ देना पड़ेगा, बी के साथ राइट आंसर बनाना पड़ जाएगा।
और आगे चलेंगे, अठारह नंबर क्वेश्चन आएगा, पूछा गया जोंक के चूसक स्थित होते हैं शरीर के। जोंक के जो चूसक हैं, जोंक आप जानते हैं पानी में पाई जाती है, चपक लेती है जब जानवरों के या मनुष्यों के, तो वो खूनों को चूसती है। तो उसके शरीर के अग्र छोर पे चूसक स्थित होता है, पश्च छोर पे होता है, पूर्ण शरीर में होता है या फिर दोनों छोरों पर होता है। जो गांव से जुड़े हुए लोग हैं उनको पता है कि फाइनली जोंक दोनों साइडों से खून को चूसती है, दोनों साइड उसके मुंह होते हैं, चूसक दोनों साइडों में है। राइट आंसर्स दोनों छोरों पर है, डी के साथ आंसर्स लगाओ। अगला क्वेश्चन उन्नीस नंबर आएगा। प्रश्न संख्या उन्नीस की बात होती है, निम्नलिखित में से सबसे प्रबल अम्ल कौन सा है? एस्टिक अम्ल है, मोनो मोनोक्लोरोएस्टिक अम्ल है, डाइक्लोरोएस्टिक अम्ल है या फिर ट्राइक्लोरो एस्टिक अम्ल है। सबसे प्रबल अम्ल की बात हो रही है मित्रों, तो सबसे प्रबल जो है इसमें सबसे तगड़ा वाला जो है वो ट्राइक्लोरो एसिटिक अम्ल है। राइट आंसर आपका डी के साथ बैठेगा, D is the right answer लगा लेना। आगे चलते हैं, बीस नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा किला तमिलनाडु में स्थित है? मनोरा किला, आमेर किला, सिकंदर का किला या फिर जैसलमेर का किला। आपसे पूछा गया तमिलनाडु में कौन सा किला स्थित है, तो मनोरा किला आपके तमिलनाडु प्रांत में है मित्रों। राइट आंसर आपका फर्स्ट के साथ जाएगा, A is the right answer लगाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी वन नंबर आएगा, पूछा जा रहा है आपसे निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? नाम सिंधु का है, ब्रह्मपुत्र का है, गोदावरी और कृष्णा का नाम दिया गया। अरब सागर यानी भारत के इस वाले हिस्से में गिरे, इधर बंगाल की खाड़ी है, इधर अरब सागर है। अरब सागर में गिरने वाली नदी का नाम क्या होगा? तो सिंध है। इन चारों ऑप्शंस में सिंध के साथ आंसर्स लगाओ, first is the right answers बना लो। और आगे चलें, अगला क्वेश्चन आपका बाईस नंबर आ रहा है, आपसे कह रहा है गोवा को पच्चीसवां राज्य का दर्जा कब मिला था? नाम पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर का है, बीस फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी का है, तीस मार्च उन्नीस सौ सत्तासी का है और इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर का नाम दिया गया। गोवा भारत देश का पच्चीसवां राज्य बना था मित्रों, और वो जो पच्चीसवां राज्य बना था सन उन्नीस सौ सत्तासी का था, तीस मई की डेट थी। तो राइट आंसर्स आपको तीस मई उन्नीस सौ सत्तासी आंसर्स लगेगा, सी के साथ आंसर्स बनाना पड़ जाएगा। C is the right answers लगा लो। आगे चलें, ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन आएगा, आपसे कह रहा है गोंगा, गोंगा नवमी सर्प पूजा से संबंधित एक धार्मिक उत्सव है, यह उत्सव कौन से राज्य में मनाया जाता है? नाम हरियाणा का है, गुजरात का है, पश्चिम बंगाल का है और महाराष्ट्र का नाम दिया गया। गोंगा नवमी सर्प पूजा से संबंधित धार्मिक उत्सव है, यह उत्सव कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो इस उत्सव की अगर बात आती है हरियाणा प्रांत आंसर्स बनता है। सही जवाब हरियाणा राज्य के साथ लगाना है, A is the right answers बना लेना।
आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन 24 नंबर आता है। पूछा गया निम्नलिखित में से किस राज्य में पूर्वजों की पूजा से संबंधित त्योहारों मी डैम मी फी मनाया जाता है? आपसे कह रहा है पूर्वजों की पूजा से संबंधित है मी डैम मी फी, ये त्योहार क्या उड़ीसा में मनाया जाता है, मध्य प्रदेश में मनाया जाता है, असम में मनाया जाता है या फिर छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है? मित्रों अगर ऐसे त्यौहार की बात आती है तो ये असम राज्य में मी डैम मी फी त्यौहार मनाया जाता है, जो पूर्वजों को याद करने के लिए मनाया जाता है। तो राइट आंसर्स आपको यहाँ पे बी के साथ लगाना है, B is the right answer finally देना है। और आगे चलते हैं, 25 नंबर क्वेश्चन आता है। पूछा गया सिक्किम भारत का 22वां राज्य कब बना? 25 जनवरी 1971 को, 21 जनवरी 1972 को, 26 अप्रैल 1975 को या फिर 22 अप्रैल 1976 को। सिक्किम भारत का 22वां राज्य बनता है मित्रों, तो सिक्किम भारत का जो 22वां राज्य बनेगा वो 26 अप्रैल 1975 को बनेगा। राइट आंसर सी के साथ बनेगा, C is the right answer लगा लेना। अगला क्वेश्चन आप 26 नंबर देखें, आपसे पूछा जा रहा है मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी मस्जिद बनवाई गई थी? नाम जामा मस्जिद दिल्ली का है, बादशाही मस्जिद लाहौर का है, काबुली बाग मस्जिद हरियाणा का है और नाम किला ए कोहना मस्जिद दिल्ली का दे दिया गया। शाहजहां जिसे खुर्रम कहा जाता है, खुर्रम ने कौन सी मस्जिद बनवाई? तो इन चारों ऑप्शंस में आप जब मस्जिदों का नाम पढ़ेंगे तो जामा मस्जिद दिल्ली एकदम राइट आंसर्स बनेगा। इसलिए जब फर्स्ट आंसर्स की बारी आए तो ए के साथ आंसर्स इसमें लगाओ मित्रों, Jama Masjid, Shahjahan Jama Masjid, A is the right answers लगा लो। अगला क्वेश्चन हम 27 नंबर देखेंगे। आपसे कह रहा है मोती मस्जिद निम्नलिखित में से किस स्मारक में स्थित है? नाम गोलकुंडा किला का है, आगरा का किला का है, कुतुब मीनार का है और लाल किला का नाम दिया गया। मोती मस्जिद कौन से स्मारक में पाई जाती है मित्रों? तो आगरा के किले में आपको मोती मस्जिद देखने को मिल जाएगी। राइट आंसर आप बी के साथ लगा लेना, B is the right answer बना लेना। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन 28 नंबर आता है। आपसे पूछा गया राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? नाम प्रवीण शर्मा का है, पंकज कुमार सिंह का है, अजय कुमार श्रीवास्तव का है और विक्रम देवदत्त का नाम दिया गया। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के निर्देशक के रूप में जो आए हैं वो आपके प्रवीण शर्मा जी हैं। राइट आंसर्स प्रवीण शर्मा बना लो मित्रों, A is the right answers लगा लो। अगला क्वेश्चन 29 नंबर आएगा, आपकी स्क्रीन पे होगा। पूछा जा रहा है न्यूजीलैंड का नया प्रधानमंत्री कौन बना? नाम क्रिस हैपकिंस का आया है, जैसिंडा आर्डन का आया है, नाम बिल अंग्रेजी का आया है और जानकी का नाम दिया गया। न्यूजीलैंड का नया प्रधानमंत्री कौन बना है? तो न्यूजीलैंड के जो नए नए प्रधानमंत्री बने हैं वो क्रिप्स हिपकिंस बने हैं। इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आएगी तो फर्स्ट के साथ आंसर्स लगाना है, A is the right answers बनाना है। अगला क्वेश्चन तीस नंबर आएगा, आपसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता सेनानी के खिलाफ केंद्रीय विधानसभा बम मामला जो उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था वो दायर किया गया था। नाम राजगुरु का है, बटुकेश्वर दत्त का है, सुखदेव का है और चंद्रशेखर आज़ाद का नाम दिया गया। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हैं जिनके खिलाफ केंद्रीय विधानसभा में बम फेंकने का मामला दर्ज है, उनका नाम बटुकेश्वर दत्त है। तो राइट आंसर्स आप इसमें बी के साथ लगा लो, B is the right answer finally बना लो मित्रों। और आगे चलें, अगला क्वेश्चन आएगा थर्टी वन नंबर होगा, आपके स्क्रीन पे होगा। थर्टी वन आपसे कह रहा है कि इस वायसराय के दौर में उच्चतम न्यायालय और सदर न्यायालय का उच्च न्यायालय में विलय कर दिया गया। क्या उस टाइम वायसराय कैनिंग थे, मियो थे, एल्गन थे या फिर लॉरेंस थे? आपसे पूछ लिया गया कौन सा वायसराय है जिनके दौरान उच्चतम न्यायालय और सदर न्यायालय उच्च न्यायालय में विलय कर दिए गए। तो उस टाइम जो कैनिंग रहे हैं वो फाइनली वायसराय रहे हैं। राइट आंसर कैनिंग के साथ लगाओ, A is the right answers बना लो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी टू नंबर आता है, आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में से किस द्वीप पर भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी स्थित है? क्या उस द्वीप का नाम साउंड द्वीप है, स्मूथ द्वीप है, बैरन द्वीप है या फिर बेले द्वीप है? आपसे सक्रिय ज्वालामुखी के बारे में पूछा गया कि कहाँ पे स्थित है, तो बैरन द्वीप पे फाइनली भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी स्थित है, इसलिए राइट आंसर्स की बारी आए तो आप बी के साथ आंसर्स बनाओ, B is the right answers लगाओ। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे वो थर्टी थ्री नंबर होगा, आपके स्क्रीन पे होगा। क्या कह रहा है, भारत के किस पड़ोसी देश में रुपये को मुद्रा के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है? नाम पाकिस्तान का है, श्रीलंका का है, नेपाल का है और बांग्लादेश का है। रुपया कहाँ का ऑफिशियली जो है करेंसी नहीं है, तो बांग्लादेश में नहीं है मित्रों, बांग्लादेश में रुपया नहीं चलता है। बाकी नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका इन सब जगहों पे रुपया चलता है, आप जानते हैं। तो सही जवाब यहाँ क्या लगा लो, डी के साथ लगा लो, D is the right answer finally बना लो। और आगे चलें, थर्टी से जो है थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन आता है, आपसे पूछा गया सियोल, सियोल किसकी राजधानी है? नाम संयुक्त अरब अमीरात का है, नीदरलैंड का है, दक्षिण कोरिया और इटली का नाम दिया गया। सियोल किसकी राजधानी है आपसे पूछा गया। सियोल राजधानी है दक्षिण कोरिया की, इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आए तो आप शी के साथ आंसर्स लगाना। जैसे ग्रीस की राजधानी एथेंस होती है, सीरिया की राजधानी दिमशक होती है मित्रों, ऐसा बांग्लादेश की राजधानी आप जानते हैं ढाका है, भूटान थिम्फू होता है, टोंगो लेमो होता है, ऐसे कंबोडिया का नोम पेनह होता है राजधानी है, ऐसे सियोल जो है दक्षिण कोरिया की राजधानी है। और आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन थर्टी फाइव नंबर आता है, आपसे कह रहा एक डडाट प्रकार की द्वेषी सॉफ्टवेयर या फिर मेलवेयर होता है जो कंप्यूटर के बीच फैलता है और डेटा और सॉफ्टवेयर को नुकसान पहुंचाता है। अब कौन सा है जो डेटा और सॉफ्टवेयर को नुकसान पहुंचाता है? ब्लॉग है, ईमेल है, वायरस है या फिर इंटेस्ट मैनेजर्स हैं। आपसे पूछ लिया गया, मैसेंजर्स हैं, इंस्टेंट मैसेंजर्स हैं। आपसे पूछा गया कौन सा प्रकार है जो द्वेषी सॉफ्टवेयर है जो मेलवेयर होता है और फाइनली कंप्यूटर के बीच पहुंच जाता है तो डेटा और सॉफ्टवेयर को परेशान कर देता है, नुकसान पहुंचाता है। तो ये सब काम वायरस करता है मित्रों। सही जवाब आप सी के साथ लगाओ, वायरस के साथ आंसर्स बनाओ। अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर देखेंगे। आपसे कह रहा है उन्नीस सौ बयासी में पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा भारत भवन नामक बहुकला केंद्र का उद्घाटन किया गया था। वह केंद्र किस भारतीय शहर में स्थित है? नाम लखनऊ का है, बेंगलुरु का है, भोपाल और पुणे का नाम दिया गया। आपसे पूछ लिया गया इंदिरा गांधी ने बहुकला केंद्र स्थापित किया था, उद्घाटित किया था, तो वो मित्रों आपके भोपाल शहर में है। सही जवाब भोपाल मध्य प्रदेश देना, बी के साथ आंसर्स लगाना। अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन नंबर आएगा। आपसे पूछा जा रहा है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? नाम पुणे का है, मुंबई का है, दिल्ली का है, कोलकाता का नाम दिया गया। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का जो मुख्यालय है वो कहाँ लोकेटेड है? तो न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। इसलिए राइट आंसर्स की बारी आएगी तो बी के साथ आंसर्स आपको मिलान करना होगा। अगला क्वेश्चन थर्टी एट नंबर आता है। पूछा गया किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती? नाम सिक्किम का है, मिजोरम का है, मणिपुर का है और अरुणाचल प्रदेश का नाम दिया गया। कौन सा राज्य है जिसकी सीमा फाइनली म्यांमार से नहीं लगती है? सभी ऑप्शंस पढ़ लोगे, भारत देश का नक्शा देखोगे तो मित्रों जो सिक्किम राज्य है ना वो फाइनली इससे नहीं मिलता है। आप जानते हैं म्यांमार से सीमा इसकी कभी नहीं लगेगी। म्यांमार से त्रिपुरा लगेगा, मिजोरम लगेगा, मणिपुर लगेगा, इसके साथ नागालैंड भी लग जाएगा, लेकिन अरुणाचल प्रदेश भी लग जाएगा। लेकिन जो सिक्किम होता है वो अंदर है मित्रों, आप जानते होंगे। मेघालय हो जाए, असम हो जाए, ये सब अंदर पड़ जाता है। तो राइट आंसर आप यहाँ किसके साथ लगाओगे? तो सही जवाब आपको फाइनली सिक्किम के साथ देना है। First is the right answer लगाना है। सिक्किम आप जानते हैं कि गंगटोक जिसकी राजधानी होती है, एक साइड तिब्बत मिलता है, एक साइड भूटान होता है, वो है सिक्किम आपका। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगा लो, A is the right answer मिलान कर लो। और उनके राज्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? नाम गोमिरा उत्तर प्रदेश का है, यक्षगान कर्नाटका का है, क्षत्रिया मणिपुर का है और कुल्लारी पट्टू कर्नाटका का है। नृत्य और उनके राज्यों में कौन सा जोड़ा आपका एकदम फिट बैठ रहा है मित्रों, परफेक्ट बैठ रहा है? तो यक्षगान कर्नाटका एकदम फिट बैठ रहा है। इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आए तो बी के साथ आंसर्स लगाओ, B is the right answers बनाओ। अगला क्वेश्चन दो नंबर, बिहार की पारंपरिक छड़ कठपुतली को जाना जाता है।
बोमल्टम से जाना जाता है, यमपुरी से जाना जाता है, सखी कुंडही से जाना जाता है या फिर माला शुतरी भोला से जाना जाता है। आपसे पूछा गया बिहार की पारंपरिक क्षण कठपुतली को जाना जाता है। तो बिहार की जो पारंपरिक क्षण कठपुतली है मित्रों, उसका संबंध यमपुरी से है, इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आएगी तो यमपुरी के साथ आपको आंसर्स मिलान करना है। और आगे चलते हैं, तीन नंबर क्वेश्चन आता है। आपसे कह रहा है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय किस वर्ष स्थापित किया गया था? नाम 1902 का है 1916 का है 1910 और 1921 का नाम दिया गया बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, जिसे बीएचयू कहा जाता है मित्रों, उसकी स्थापना कब होती है? तो 1916 सही जवाब बनता है। राइट आंसर्स मित्रों, सी के साथ आपको गोला काला करना है। आगे चला जाए, चार नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। कह रहा है उत्तर प्रदेश राज्य को कितने संभागों में बांटा गया है? नाम तीन संभाग है, बारह संभाग है, छह संभाग है या फिर अट्ठारह संभाग है। उत्तर प्रदेश राज्य को कितने संभागों में आप बांटते हैं मित्रों? तो आप भी जानते हैं उत्तर प्रदेश अट्ठारह संभागों में और पचहत्तर जिलों में बंटा हुआ है। तो सही जवाब जो बनेगा वो डी के साथ बनेगा, D is the right answer लगेगा। अगला क्वेश्चन पांच नंबर आएगा। आपसे कह रहा है बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन है। बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन एम्पलीफायर है, स्विच है, रेगुलेटर है या फिर रेफरेंस फायर है, रेक्टर फायर है, सॉरी रेक्टर फायर। नाम बिजली के पंखे की अगर हमें गति चेंज करनी है मित्रों, कि मान लो वो थोड़ा कम स्पीड में चल रहा है और तेज करना है, तो उसके लिए रेगुलेटर यूज़ किया जाता है और आप घुमाएंगे उसमें खटके होते हैं दो तीन चार जिस पे चलाना हो। तो सही जवाब बी के साथ लगा लो, B is the right answers बना लो। अगला क्वेश्चन छः नंबर आता है। प्रश्न संख्या छः की बात करें तो उत्तर प्रदेश राज्य के किस शहर में उच्च न्यायालय स्थित है? नाम लखनऊ का है, इलाहाबाद का है, कानपुर का है और मेरठ का नाम दिया गया। उत्तर प्रदेश के कौन से शहर में उच्च न्यायालय लोकेटेड है मित्रों? अब यहाँ अगर क्वेश्चंस पूछा जाता है बहुत सारे लोग लखनऊ लगा देंगे। लखनऊ मित्रों खंडपीठ है, याद रखना क्या है, खंडपीठ है, उसका ब्रांच है, हेडक्वार्टर आपका इलाहाबाद ही है। तो राइट आंसर्स प्रयागराज लगाइएगा, C is the right answers बनाइएगा। आगे चलें, अगला क्वेश्चन सात नंबर आएगा। आपसे पूछा जा रहा है एयर इंडिया ने एयरबस बोइंग से कितने नए विमान खरीदने के लिए एक सबसे बड़ा सौदा किया? 200 नए विमान, 400 नए विमान, 300 नए विमान या फिर 470 नए विमान को खरीदने का सौदा किया है। एयर इंडिया ने एयरबस बोइंग से फाइनली 470 कितने 470 नए विमानों को खरीदने का काम किया है। तो राइट आंसर्स आपको यहाँ डी के साथ लगाना है, D is the right answers बनाना है। अगला क्वेश्चन आठ नंबर आता है। प्रश्न संख्या आठ की बारी है। पूछा गया किडनी स्टोन जिसे पथरी कहा जाता है, निम्नलिखित में से क्या पाया जाता है? पथरी में क्या सोडियम ऑक्सलेट होता है, कैल्शियम ऑक्सलेट होता है, सोडियम क्लोराइड होता है या फिर कैल्शियम एसीटेट होता है? आपसे किडनी स्टोन यानी पथरी के बारे में पूछा जा रहा है। पथरी में जो पाया जाता है मित्रों वो कैल्शियम ऑक्सलेट होता है। तो राइट आंसर कैल्शियम ऑक्सलेट लगाना पड़ेगा, बी के साथ हमें सही जवाब बनाना पड़ेगा।
और आगे चलते हैं, नौ नंबर क्वेश्चन आता है, पूछा गया भारत के किस राज्य में भारत का प्रथम और एशिया में सबसे लंबा साइकिल हाईवे खोला गया? नाम उत्तर प्रदेश का है, बिहार का है, आंध्र प्रदेश का है और असम का नाम दिया गया। भारत के कौन से राज्य में भारत का प्रथम है और एशिया का सबसे लंबा साइकिल हाईवे के बारे में पूछा गया है? तो मित्रों वो अपना प्यारा उत्तर प्रदेश है। राइट आंसर्स ए के साथ लगाना है, A is the right answers आपको बना लेना है। First is the right answers लगा लो। अगला क्वेश्चन देखें, दस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आता है। प्रश्न संख्या दस की बात होती है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक राजा राम मोहन राय द्वारा लिखी गई थी? नाम वेदों में आर्कटिक होम्स, संसार की झलक, एकेश्वरवादियों का उपहार या फिर सभी पुरुष भाई है। राजा राम मोहन राय ने कौन सी पुस्तक लिखी? इन चारों पुस्तकों में से आपको बताना है। राजा राम मोहन राय, एकेश्वरवादियों का उपहार राइट आंसर्स बनेगा। सही जवाब आपको सी के साथ बनाना है, C is the right answers लगा लेना है। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर आएगा। प्रश्न संख्या ग्यारह की बारी आए तो उत्तर प्रदेश पंचायती राज संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया? नाम उन्नीस सौ बानबे का है, उन्नीस सौ पंचानबे का है, उन्नीस सौ चौरानबे का है और उन्नीस सौ छियानवे का नाम दिया गया। उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम जो है वो कौन से सन में पारित होता है? तो वन नाइन नाइन फोर सही जवाब बनता है। उन्नीस सौ चौरानबे आपका राइट आंसर बन जाता है। B is the right answer लगा लेते हैं। अगला क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर आएगा। प्रश्न संख्या बारह की बात होती है, पूछा गया निम्नलिखित में से किस नदी का मुहाना कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? नाम कृष्णा नदी का है, गोदावरी नदी का है, सिंधु नदी और महानदी का नाम दिया गया। कौन सी नदी है जिसका मुहाना कर्क रेखा के उत्तर में लोकेटेड है? कर्क रेखा के उत्तर में अगर बात की जाए मित्रों तो सिंधु नदी आपकी लोकेटेड है, इसलिए राइट आंसर्स की जब बारी आए तो सिंधु नदी लगाओ, बी के साथ आंसर्स बनाओ। अगला क्वेश्चन थर्टीन नंबर आएगा। आपसे पूछा जा रहा है उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। नाम गोविंद वल्लभ पंत का है, नारायण दत्त तिवारी का है, चौधरी चरण सिंह का है और हेमंती नंद बहुगुणा का नाम दे दिया गया। यूपी का सबसे लॉन्ग टर्म तक मुख्यमंत्री रहने वाला रिकॉर्ड किसका है मित्रों? तो जो ऑप्शंस हैं इसके अकॉर्डिंग जो आंसर्स बनेगा वो पंडित गोविंद बल्लभ पंत बनेंगे, इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आए तो फर्स्ट के साथ आंसर्स लगाना, A is the right answers बनाना। आगे चला जाएगा, अगला क्वेश्चन आपका 14 नंबर आता है। आपसे कह रहा है संविधान का अनुच्छेद 360 में किसका प्रावधान है? वित्तीय आपात स्थिति लागू करने का प्रावधान है, वित्तीय आयोग के बारे में प्रावधान है, भारत के अटार्नी जनरल के बारे में प्रावधान है या फिर इनमें से कोई नहीं। संविधान का अनुच्छेद 360 किसका प्रावधान करता है? तो संविधान का जो अनुच्छेद 360 है मित्रों वो वित्तीय आपात स्थिति को लागू करने का फाइनली प्रावधान है। राइट आंसर आप फर्स्ट के साथ लगा लेना, A is the right answers बना लेना। अगला क्वेश्चन 15 नंबर आएगा। आपसे पूछा जा रहा है भारत का कौन सा राज्य सर्वप्रथम खुले में शौच से मुक्त राज्य घोषित किया गया? नाम बिहार का है, हिमाचल प्रदेश का है, असम और सिक्किम का नाम दिया गया। खुले में शौच से मुक्त राज्य कौन सा हुआ मित्रों? तो राइट आंसर यहाँ पे सिक्किम के साथ जाएगा, D is the right answer बनेगा। सही जवाब सिक्किम के साथ देना है। अगला क्वेश्चन सोलह नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
पूछा जा रहा है सिरका। सिरका निम्नलिखित में से किसका वाणिज्यिक नाम है? नाम ऑक्जेलिक अम्ल का है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का है, एसिटिक अम्ल का है और नींबू का रस दे दिया गया। सिरका किसका वाणिज्यिक नाम है? सिरका की अगर बात आती है मित्रों तो जो वाणिज्यिक नाम बनता है वो एसिटिक अम्ल का बनता है। सही जवाब एसिटिक अम्ल देना पड़ेगा हमें, सी के साथ आंसर्स मिलान करना पड़ेगा। C is the right answers लगाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सत्रह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधान के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकार प्रदान किए जाते हैं। नाम दिया गया अनुच्छेद तेईस, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद बीस या फिर अनुच्छेद अठारह। संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह प्रावधान करता है कि भारत सरकार भारत रत्न दे, पद्म विभूषण दे, पद्मश्री दे या पद्म विभूषण दे? मित्रों सही जवाब अनुच्छेद अट्ठारह बनता है, तो राइट आंसर आपको यहां डी के साथ देना पड़ेगा। D is the right answer finally लगाना पड़ेगा। और आगे चलें, अगला क्वेश्चन अठारह नंबर आता है। आपसे कह रहा है सोडियम बाइकार्बोनेट का वाणिज्यिक नाम है, वाशिक सोडा है, ब्लीचिंग पाउडर है, बेकिंग सोडा है या फिर सोडा ऐश। सोडियम बाइकार्बोनेट का जो वाणिज्यिक नाम होता है मित्रों उसे हम बेकिंग सोडा नाम देते हैं, तो राइट आंसर बेकिंग सोडा बनेगा, बी के साथ आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन उन्नीस नंबर आएगा। आपसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा तमिलनाडु में एक स्मारक नहीं है? नाम बेकल किला का है, वेल्लूवर कोट्टम का है, पद्मनाभपुरम पैलेस का है और मीनाक्षी अम्मन मंदिर का नाम दिया गया। तमिलनाडु में स्थित स्मारक कौन सा नहीं है मित्रों? तो तमिलनाडु में यहाँ पे पद्मनाभपुरम पैलेस जो है वो लोकेटेड नहीं है। तो राइट आंसर जो बनेगा वो आपका सी के साथ बनेगा, C is the right answer बनाना पड़ेगा। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन बीस नंबर आएगा। प्रश्न संख्या बीस आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। कह रहा है फसली त्योहार संकृति, फसली त्योहार संस्कृत संकृति संक्रांति और हिंदू कैलेंडर के माघ महीने में मनाया जाता है और भारत के निम्नलिखित हिस्सों में से एक अलग अलग नाम से जाना जाता है। इसे गुजरात में क्या नाम देते हैं? लोहरी कहते हैं, माघी कहते हैं, पान संक्रांति कहते हैं या फिर उत्तरायण कहते हैं। गुजरात में इसका नाम क्या है? जो फसली त्योहार है संक्रांति, जो हिंदू कैलेंडर में माघ महीने के अकॉर्डिंग मनाया जाता है, इसे गुजरात में उत्तरायण कहा जाता है। तो राइट आंसर उत्तरायण लगा लो मित्रों, आप डी के साथ आंसर्स बना लो। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी वन नंबर आ रहा है, कह रहा है दो दिनों तक चलने वाला हेमिस धार्मिक उत्सव भारत के किस भाग में मनाया जाता है? नाम असम का है, हिमाचल प्रदेश का है, लद्दाख और गोवा का नाम दिया गया। हेमिस धार्मिक उत्सव भारत के कौन से भाग में मनाया जाता है? तो हेमिस धार्मिक उत्सव भारत के लद्दाख वाले बेल्ट में मनाया जाता है। इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आएगी तो बी के साथ हम आंसर्स मिलान कर लेंगे। B is the right answers चलेंगे। पीटर स्क्वायर निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? नाम एथेंस का है, वॉशिंगटन का है, बर्लिन का है और वेटिकन सिटी का नाम दिया गया। पीटर स्क्वायर किस देश में स्थित है? पीटर स्क्वायर की बात होती है तो पीटर स्क्वायर जिस देश में लोकेटेड है मित्रों उसका नाम वेटिकन सिटी है। इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आए तो आप डी के साथ आंसर्स मिलाओ। D is the right answers finally यहाँ पे बनाओ। अगला क्वेश्चन हम देखें, अपना अगला क्वेश्चन होगा, कौन सा नंबर होगा?
23 नंबर होगा। तेईस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है अगस्त 2023 में पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया जाएगा? नाम भारत का है, ब्राजील का है, रूस का है और साउथ अफ्रीका का नाम दिया गया। अगस्त 2023 में पंद्रहवां ब्रिक्स आयोजन जो हो चुका है वो साउथ अफ्रीका में हुआ। तो आप राइट आंसर डी के साथ लगाओ, D is the right answer बना लो। अगला क्वेश्चन 24 नंबर आता है, आपसे कह रहा है Indira Gandhi memorial tulip garden निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? नाम चंडीगढ़ का है, श्रीनगर का है, मैसूर का है और दार्जिलिंग का नाम दिया गया। आपसे कह रहा है Indira Gandhi memorial tulip garden कौन से शहर में लोकेटेड है? अगर हम शहर का नाम लगाते हैं तो सही जवाब श्रीनगर बनता है। राइट आंसर हम सी के साथ बनाते हैं, C is the right answer बनता है। और आगे चला जाए 25 नंबर क्वेश्चन आता है, आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च सैनिक अलंकरण है? नाम अशोक चक्र का है, परमवीर चक्र का है, कीर्ति चक्र का है और महावीर चक्र का है। सर्वोच्च सैनिक अलंकरण कौन सा है मित्रों? सैनिकों को सबसे बड़ा उपहार जो दिया जाता है वो परमवीर चक्र है। कौन सा? सबसे बड़ा वाला परमवीर चक्र है। तो राइट आंसर परमवीर चक्र लगाओ, सी के साथ आंसर मिलान करो। अगला क्वेश्चन हम 26 नंबर देखेंगे। आपसे कह रहा है इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? नाम अनिल मेहरोत्रा का है, पंकज कुमार सिंह का है, अजय कुमार श्रीवास्तव का है और प्रथा प्रतिम सेन गुप्ता का नाम दिया गया। इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी और सीईओ जो हैं वो फाइनली कौन है? तो मित्रों अजय कुमार श्रीवास्तव राइट आंसर। सही जवाब आप सी के साथ लगा लो, C is the right answer finally इसमें से बना लो। और आगे चलें, अगला क्वेश्चन आएगा अपना 27 नंबर होगा। आपसे पूछा जा रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशनों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही युग्म है? नाम उन्नीस सौ उनतालीस हरिपुरा कांग्रेस, 1917 मद्रास कांग्रेस, उन्नीस सौ उनतीस बंबई कांग्रेस और 1907 सूरत कांग्रेस। आपसे पूछा गया सही सुमेल कौन सा है? तो मित्रों 1907 में सूरत में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, एकदम राइट है। राइट आंसर आप डी के साथ लगा लो, D is the right answer finally मिलान कर लो। और आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन अपना 28 नंबर आएगा। पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से किस वर्ष में पूर्ण स्वराज्य को कांग्रेस के लाहौर सत्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लक्ष्य के रूप में स्वीकार किया गया? नाम उन्नीस सौ इकतीस का है, उन्नीस सौ उनतीस का है, उन्नीस सौ अट्ठाईस का है, उन्नीस सौ उनतालीस का है। आपसे पूर्ण स्वराज्य को कांग्रेस के लाहौर सत्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लक्ष्य के रूप में स्वीकारा गया, उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो वो सन जो होता है मित्रों वो 1929 का होता है, यानी उन्नीस सौ उनतीस राइट आंसर बन जाता है। तो सही जवाब सी के साथ लगाना है, C is the right answer बना लेना है। अगला क्वेश्चन आएगा 29 नंबर होगा। आपसे कह रहा है नागरिक उड्डयन महानिर्देशालय के महानिर्देशक के रूप में किसे नामित किया गया? नाम प्रवीण शर्मा है, पंकज कुमार सिंह है, अजय कुमार श्रीवास्तव है और विक्रम देव दत्त का नाम दिया गया। नागरिक उड्डयन महानिर्देशालय के महानिर्देशक के रूप में जिसका नाम लिया जाता है वो नाम विक्रम देव दत्त का है। सही जवाब आप यहाँ डी के साथ लगाना, D is the right answer बना लेना। अगला क्वेश्चन तीस नंबर आएगा मित्रों। आपसे कह रहा है किस भारतीय प्रदेश में 300 से अधिक द्वीप हैं और एक सेलुलर जेल भी है?
उस द्वीप का नाम क्या लक्षद्वीप है, दादर और नागर हवेली है, दमन और दीव है या फिर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। 300 से ज़्यादा द्वीप हैं। एक सेलुलर जेल भी है मित्रों, उसका नाम अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बनता है। तो राइट आंसर आपको यहाँ पे डी के साथ देना है, D is the right answer फिलहाल लगा लेना है। और आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन 31 नंबर आता है। पूछा गया निम्नलिखित में से दक्षिण अफ्रीका के प्रशासनिक राजधानी कौन सी रही है? नाम डरबन का दिया गया, प्रिटोरिया का दिया गया, केप टाउन का दिया गया और ब्लूम फोर्टेन का नाम दे दिया गया। दक्षिण अफ्रीका की प्रशासनिक राजधानी कौन रही मित्रों? तो प्रिटोरिया सही जवाब बनता है, राइट आंसर सी के साथ देना है। जैसे हंगरी बुडापेस्ट होता है, जैसे सर्बिया बेलग्रेड होता है, जैसे बल्गारिया सोफिया होता है, जैसे आप बहरीन लगाओगे तो मनामा या मनामा राइट आंसर बनेगा, ऐसे घाना लगाओगे अकारा बनेगा, ऐसे आप बांग्लादेश लगाओगे ढाका बनेगा, ऐसे आपकी जो प्रशासनिक राजधानी दक्षिणी अफ्रीका की है प्रिटोरिया है। तो राइट आंसर सी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन आपका 32 नंबर आएगा। पूछा गया डेनमार्क की राजधानी क्या है? नाम कोपेनहेग का है, वियना का है, स्टॉकहोम्स का है और ओस्लो का नाम दिया गया। डेनमार्क की राजधानी क्या है पूछा गया। डेनमार्क की राजधानी मित्रों कोपेनहेग है। क्या है? कोपेनहेग है। जैसे आप सुनते होंगे कुवैत, कुवैत शहर उसकी राजधानी हो जाती है। जैसे आप जॉर्जिया सुनते हैं तो स्लीवी हो जाती है, बहरीन सुनते हैं मनामा हो जाता है। जैसे आप रवांडा सुनते होंगे किगाली उसकी राजधानी हो जाती है। ऐसे मित्रों स्विट्जरलैंड बर्न आप खूब ज़्यादा सुने होंगे। तो ऐसे डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेग है। राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन तैंतीस नंबर है। पूछा गया निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने हाल ही में autobiographical books Ace Against Odds लिखी है? एस अगेंस्ट ऑड्स जो लिखी है या साइना नेहवाल ने लिखी, युवराज सिंह ने लिखी, अनिल कुंबले ने लिखी या फिर सानिया मिर्जा के द्वारा लिखी जाती है। मित्रों आप जानते हैं एस अगेंस्ट अवार्ड्स की बात करते हैं या अवार्ड्स की बात करते हैं तो एस अगेंस्ट ऑड्स जो फाइनली बायोग्राफिकल बुक है वो ऑटोबायोग्राफी यानी खुद की आत्मकथा है सोनिया मिर्जा। तो राइट आंसर सोनिया मिर्जा देना पड़ेगा, सानिया मिर्जा के साथ आंसर लगा लो। अगला क्वेश्चन थर्टी फोर नंबर आएगा। आपसे क्या कह रहा है? शास्त्रीय भारतीय संगीत की एक सामान्य शैली है ठुमरी। ठुमरी की रानी के रूप में किसे जाना जाता है? नाम अनुष्का शंकर का है, एम एस सुब्बालक्ष्मी का है, केसरबाई केरकर का है और गिरजा देवी का नाम दे दिया गया। ठुमरी की रानी के रूप में किसे पुकारा जाता है? तो ठुमरी की रानी के रूप में जिसे पुकारा जाता है वो गिरजा देवी है मित्रों। तो राइट आंसर गिरजा देवी बन जाएगा। डी के साथ हमें आंसर्स मिलान करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन हम थर्टी फाइव नंबर सॉल्व करेंगे। आपसे कह रहा है गुरु गोविंद सिंह द्वारा किया जाने वाला होला महोत्सव मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? नाम केरला का है, पंजाब का है, महाराष्ट्र का है और उत्तराखंड का नाम दिया गया। गुरु गोविंद द्वारा शुरू किया गया होला महोत्सव मुख्य रूप से किस राज्य में मनाया जाता है? तो होला महोत्सव की अगर बात आती है तो मित्रों पंजाब राज्य आंसर्स बनता है। राइट आंसर हमें शी के साथ देना पड़ जाता है। C is the right answers लगाते हैं और आगे चलेंगे। अपना अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर आएगा। आपसे क्या कह रहा है?
भारत की गजल सामग्री कौन है जिन्हें 1975 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया? नाम हसीना अख्तर का है, बेगम अख्तर का है, बेगम शबाना का है और बेगम हसीना का नाम दे दिया गया। भारत की गजल सामग्री कौन है जिन्हें 1975 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? पद्म भूषण की अगर बात आती है उन्नीस सौ पचहत्तर में मिलता है तो बेगम अख्तर राइट आंसर है। सही जवाब सी के साथ लगाना है, C is the right answer बना लेना है। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछा गया किसी भारतीय राज्य बांग्लादेश ने अपना या बांग्लादेश के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। आपसे अगर कितना भारतीय राज्य है, यानी टोटल संख्या उनकी बतानी है जो बांग्लादेश से अपनी सीमा साझा करते हैं। नाम पाँच का है, तीन का है, चार का है और सात का नाम दिया गया। मित्रों एग्जैक्ट नंबर पूछता है तो पाँच देश लगाना पड़ता है। पाँच देश, अरे पाँच राज्य लगाओ यार, भारत देश एक है तो देश से सीमा तो बांग्लादेश साझा करता है, लेकिन राज्य पूछा गया तो पाँच राज्य टोटल साझा करते हैं। एक ही साथ आंसर्स लगा लो। लास्ट क्वेश्चन थर्टी एट नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। क्या कह रहा आपसे? निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक अमिताभ घोष द्वारा लिखी गई? नाम सड़कों पर वापस है, 400 दिन है, जंगलनामा है या फिर लड़ाई का मैदान है। आपसे कह रहा अमिताभ घोष कौन सी पुस्तक लिखते हैं? इन चारों ऑप्शंस में अमिताभ घोष के द्वारा लिखी गई जो पुस्तक है मित्रों उसका नाम जंगलनामा है। कौन सा है? जंगलनामा। सी के साथ आंसर्स लगाओ, C is the right answers बनाओ। कह रहा है अहमदाबाद सूती वस्त्र श्रमिक संगठन के संस्थापक थे। नाम महात्मा गांधी का है, सरदार पटेल का है, एन एम लोखंडे का नाम दिया गया और बलवंत राय मेहता का नाम दे दिया गया। अहमदाबाद का जो सूती वस्त्र श्रमिक संगठन है मित्रों, जिसमें मजदूर काम करते थे, उसके जो संस्थापक बनते हैं वो एन एम लोखंडे बनते हैं। तो राइट आंसर आप सी के साथ लगा लो, C is the right answer बना लो। आगे चला जाए, अगला क्वेश्चन दो नंबर आता है। पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा की सहायक नदी नहीं है? नाम दिया गया घाघरा, रामगंगा, भीमा और यमुना। गंगा की सहायक नदी जो नहीं है मित्रों वो आपकी भीमा नदी है, बाकी सभी नदियाँ गंगा की सहायक नदियों के रूप में जानी जाती हैं। तो राइट आंसर बी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन देखें, तीन नंबर क्वेश्चन से प्यारा क्वेश्चन है मित्रों। निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य शैली यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त है? नाम गिद्दा का है, नाम डलखाई का दिया गया, भांगड़ा का दिया गया और कालबेलिया का नाम दे दिया गया। कौन सी नृत्य शैली है जो यूनेस्को के द्वारा मान्यता प्राप्त शैली में समाहित है, शामिल है? नाम आएगा कालबेलिया। तो राइट आंसर क्या बनेगा? कालबेलिया। राइट आंसर हमें बी के साथ देना पड़ेगा, B is the right answer बनाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन चार नंबर आएगा। आपसे कह रहा है मित्रों, माउंट न्यारागोंगो किस देश में स्थित है? नाम नाइजीरिया का है, कांगो का है, अल्बानिया का है और अमेरिका का नाम दिया गया। माउंट नारा गोंगो जो है ये कहाँ लोकेटेड है? तो सही जवाब कांगो देश के साथ जाएगा। राइट आंसर आपको सी के साथ देना पड़ जाएगा। और आगे चला जाए, पाँच नंबर क्वेश्चन आता है। आपसे क्या कह रहा है?
आपसे कह रहा है मित्रों, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? नाम इकबाल सिंह लालपुरा का है, विश्वास पटेल का है, राजेश गोपीनाथन का है और ब्रजेश पाठक का नाम दे दिया गया। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग यानी मुस्लिम संप्रदाय की जो देखरेख में फाइनली काम करता है वो आयोग अल्पसंख्यक आयोग कहलाता है। तो इसके प्रमुख के रूप में किसे चुना गया? अब कोई मुस्लिम ही चुना जाएगा तो इकबाल सिंह लालपुरा सही जवाब बनता है। राइट आंसर्स मित्रों, नाम से भी इकबाल, तो राइट आंसर्स फर्स्ट के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन आपका छह नंबर आता है। पूछा गया चौदहवीं शताब्दी में सरकी सुल्तानों द्वारा स्थापित सरकी किला प्रदेश में कहां पर स्थित है? नाम बदायूं का है, मेरठ का है, जौनपुर का है और आगरा का नाम दे दिया गया। आपसे पूछ लिया गया चौदहवीं शताब्दी में सरकी सुल्तानों द्वारा स्थापित सरकी किला कौन से प्रदेश में लोकेटेड है? तो सही जवाब हमें जौनपुर देना पड़ेगा। राइट आंसर हमें बी के साथ लगाना पड़ जाएगा। B is the right answer लगाते हैं। अगला क्वेश्चन सात नंबर आता है। पूछा गया हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक थे जयप्रकाश नारायण जी, भगत सिंह जी, चंद्रशेखर जी या फिर Lala Hardayal ji. Hindustan socialist republican association के जो संस्थापक बनते हैं मित्रों, उनका नाम चंद्रशेखर होता है। राइट आंसर सी के साथ बनाना है। C is the right answer finally लगा लेना है। अगला क्वेश्चन आठ नंबर आता है। आपसे क्या कह रहा है? प्रश्न संख्या आठ की बारी है। निम्नलिखित में से कौन से तत्व आवर्त सारणी में एक ही समूह में शामिल है? नाम N E A R N A और एम जी का दिया गया, H E L I M G और के का दिया गया, H L I M G और सी ए का दिया गया, H L I N A और सी का जो है के का नाम दे दिया गया। एक ही सारणी में आवर्त सारणी जो आपका होता है मित्रों, उसमें से एक ही समूह में जो शामिल है वो हाइड्रोजन है, लिथियम है, सोडियम है और के से क्या होता है आप कमेंट बॉक्स में छापना। सही जवाब हम डी के साथ देंगे। D is the right answer लगाइएगा। अगला क्वेश्चन आपका आएगा नौ नंबर क्वेश्चन है। आपसे कह रहा है मित्रों, उत्तर प्रदेश में स्थित मंगलगढ़ दुर्ग ये हमीरपुर में है, किस काल में बनवाया गया था? नाम गुप्त काल का है, मुगल काल का है, चंदेल काल का है और कुषाण काल का नाम दिया गया। मंगलगढ़ दुर्ग जो है उत्तर प्रदेश के हमीरपुर में लोकेटेड है। इसके जब बनवाने की बारी आएगी तो चंदेल राजा आंसर्स बनेंगे, चंदेल काल आंसर्स बनेगा, राइट आंसर्स बी के साथ बन जाएगा। B is the right answer लगाना है। अगला क्वेश्चन दस नंबर आता है। आपसे कह रहा है यौगिक नामक सूत्र निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित आता है? आपसे कह रहा है कैल्शियम ऑक्साइड सी ए टू ओ और aluminium oxide A L two O three. आपसे कह रहा है कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो मित्रों आप जानते हैं calcium oxide C A two O होता है, नहीं, एल्युमिनियम ऑक्साइड एकदम सही लिखा है एल टू ओ थ्री। तो राइट आंसर केवल सेकंड बनेगा, इसलिए डी के साथ हमें आंसर मिलान करना पड़ेगा। D is the right answer गोला काला करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर है, आपकी स्क्रीन पे है। आपसे पूछा जा रहा है उत्तर प्रदेश की किस जनजाति की उपजातियां कठरिया, डिंगोरा और राना है? नाम बुक्सा का है, महिगिरी का है, थारू का है और खरवार का नाम दिया गया। कौन सी जनजाति है जिसमें कठरिया और डिंगोरा, उसके साथ राना आ जाती हैं। तो सही जवाब थारू जनजाति जो दीपावली को शोक के रूप में मनाती हैं, वही सही जवाब बनेगा। तो हमें बी के साथ आंसर्स देना पड़ेगा। B is the right answer finally लगाना पड़ेगा। आगे चला जाए, अगला क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर आएगा। आपसे कह रहा है बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है मित्रों, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? नाम लार ग्रंथि है, यकृत है, थायराइड है और आमाशय का नाम दिया गया। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि आपकी यकृत होती है। राइट आंसर सी के साथ देना है। C is the right answer लगाते हैं। थर्टीन नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछा गया निम्नलिखित में से किसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है? नाम बल का दिया गया, कार्य का दिया गया, ऊर्जा का दिया गया और गतिज ऊर्जा का नाम दे दिया गया। किसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है? किसकी इकाई है जो न्यूटन मीटर नहीं है मित्रों? तो सही जवाब आपका बल बनेगा। राइट आंसर हमें फर्स्ट के साथ लगाना पड़ेगा। और आगे चलते हैं, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन आता है। निम्न में से किस शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति का संबंध राजस्थान से है? नाम कथकली का है, कथक का है, कुचिपुड़ी का है और भारतनाट्यम का नाम दे दिया गया। शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति का संबंध राजस्थान से हो जाए मित्रों तो उसका नाम कथक होगा। राइट आंसर क्या बनेगा? कथक के साथ बनेगा। C is the right answer finally लगा लो। अगला क्वेश्चन चलते हैं, पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है रंजू मोनी सैकिया निम्नलिखित में से किस भारतीय नृत्य शैली के प्रतिपादक हैं? नाम ओडिशी का है, शास्त्रीय का है, कथक और मणिपुरी का नाम दे दिया गया। रंजू मोनी शैकिया के बारे में पूछा जा रहा है मित्रों, तो सही जवाब जो बनेगा वो शास्त्रीय के साथ बनेगा, सी के साथ राइट आंसर लगाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन आता है, सोलह नंबर होता है। आपसे कह रहा है मित्रों, पूर्ण कुंभ मेला कितने वर्ष में एक बार आयोजित किया जाता है? पूर्ण कुंभ क्या आठ वर्ष में आता है, छह वर्ष में आता है, बारह वर्ष में आता है या फिर चार वर्ष में आता है? तो अगर पूर्ण कुंभ की बात हो बारह साल लगाइएगा, अर्ध कुंभ की बात हो छह साल लगाइएगा। तो राइट आंसर यहाँ पे आपको बी के साथ देना है, B is the right answer फिलहाल लगा लेना है। और आगे चला जाए सत्रह नंबर क्वेश्चन से। आपसे कह रहा है राष्ट्रीय युवा दिवस किसकी जन्म जयंती पर मनाया जाता है या जन्मतिथि पर मनाया जाता है? नाम भगत सिंह का है, सुभाष चंद्र बोस का है, स्वामी विवेकानंद का है और चंद्रशेखर आजाद का नाम दे दिया गया। राष्ट्रीय युवा दिवस किसकी जन्म जयंती पर मनाया जाता है मित्रों? तो युवा दिवस की अगर बात आती है, स्वामी विवेकानंद राइट आंसर बनता है, बी के साथ आपको सही जवाब बनाना पड़ता है। B is the right answer लगा लीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अठारह नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जंतु अनुवांशिकी संसाधन ब्यूरो कहाँ स्थित है? नाम कुरुक्षेत्र का है, मेवात का है, करनाल और रेवाड़ी का नाम दिया गया। राष्ट्रीय जंतु अनुवांशिकी जो संसाधन ब्यूरो है ये कहाँ लोकेटेड है मित्रों, कहाँ स्थित है? तो जहां पर राष्ट्रीय दूध अनुसंधान संस्थान है मित्रों, जहां पर दूध डेयरी का काम ज्यादा होता है यानी करनाल। सही जवाब बी के साथ लगाओ, हरियाणा के साथ लगाओ, B is the right answer बना लो। अगला क्वेश्चन उन्नीस नंबर आएगा। आपसे क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा संशोधन भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किया गया था? पैंतीसवां संविधान संशोधन, इक्यावनवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन या फिर बहत्तरवां संविधान संशोधन। कौन सा भारतीय संविधान संशोधन है जिसमें प्रस्तावना को फाइनली बदलने का काम किया गया? तो उसे लघु संविधान संशोधन नहीं, उसे लघु संविधान कह दिया जाता है। बयालीसवां संविधान संशोधन जो इंदिरा गांधी के टाइम पे हुआ था और इसे लोग लघु संविधान भी कह देते हैं। राइट आंसर्स भी के साथ लगा लो, V is the right answers बना लो। अगला क्वेश्चन बीस नंबर है, पूछा गया fill in the blanks type का क्वेश्चन है। डाटा डाट सीमा विश्व की पांचवी सबसे बड़ी सीमा है। भारत म्यांमार वाली, भारत भूटान वाली, भारत नेपाल वाली या फिर भारत बांग्लादेश वाली। विश्व की पांचवी सबसे बड़ी सीमा जो बनेगी वो भारत बांग्लादेश की बनेगी मित्रों। तो राइट आंसर भारत बांग्लादेश लगा लीजिएगा। डी के साथ आप राइट आंसर मिलान कर लीजिएगा। D is the right answer बन जाएगा। अगला क्वेश्चन 21 नंबर आएगा। आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? नाम उत्तर प्रदेश का है, पश्चिम बंगाल का है, असम और बिहार का नाम दे दिया गया। कौन सा राज्य है जो नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? तो नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है मित्रों, वो राज्य कौन सा है? नेपाल के साथ अपनी सीमा असम नहीं साझा करेगा मित्रों। असम आप जानते होंगे, असम असम भूटान के साथ सीमा साझा करता है लेकिन नेपाल के साथ नहीं करता है। और आगे चले, अगला क्वेश्चन 22 नंबर आता है। 22 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। पूछा गया इनमें से नेपाल की प्रथम महिला राष्ट्रपति हैं सुशीला करकरी हैं, विद्या देवी भंडारी हैं, अंसारी धरती माहर है और नाम दे दिया गया इनमें से कोई नहीं। आपसे पूछा जा रहा है नेपाल की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनती है? तो नेपाल की पहली महिला राष्ट्रपति बनने का जो खिताब है वो विद्या देवी भंडारी के पास है। तो राइट आंसर आप विद्या देवी भंडारी देना, बी के साथ आंसर्स मिलान करना। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर आएगा। 23 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। Afghanistan S A A R C के किस वर्ष शामिल होता है? सार्स में 2005 में आता है अफगानिस्तान, 2008 में आता है, 2007 में सदस्य बनता है या फिर 2006 में बनता है। आपको बताना है कब शामिल होता है, 2007। तो राइट आंसर्स मित्रों जब लगाइएगा 2007 के साथ लगाइएगा, B is the right answers बनाइएगा। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन 24 नंबर आएगा। आपसे पूछ लिया गया वर्तमान में सार्क के कितने पर्यवेक्षक देश हैं? 17 हैं, 15 हैं, 8 हैं या फिर 9 हैं। आपसे कह रहा है वर्तमान में शार्क के कितने पर्यवेक्षक देश हैं? तो शार्क के जो पर्यवेक्षक देश हैं मित्रों उनकी संख्या 9 है। इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आए तो आप डी के साथ लगाओ, D is the right answers बनाओ। अगला क्वेश्चन 25 नंबर आता है, पूछा गया कुना निम्नलिखित में से किस देश की मुद्रा है? नाम क्रोएशिया का है, संयुक्त अरब अमीरात का है, केन्या और सूडान का नाम दिया गया। कुना के बारे में पूछा गया, कुना कौन से देश की मुद्रा है मित्रों? तो कुना फाइनली क्रोएशिया की मुद्रा है। राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाना, A is the right answer बना लेना। और आगे चला जाए, अगला क्वेश्चन 26 नंबर आता है। ना केवल श्रीलंका की पहली महिला प्रधानमंत्री बलिया बल्कि दुनिया की पहली प्रधानमंत्री कौन थी? नाम श्री माओ भंडार नाइके का है, उपेक्षा स्वर्णमाली का है, रोजी सोना नाइके का है और चंद्रिका कुमार तुंगा का नाम दे दिया गया। श्रीलंका की ही नहीं बल्कि दुनिया की पहली प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया था? तो वो है श्री माओ भंडारनायके। राइट आंसर फ़र्स्ट के साथ लगा लो, इज़ द राइट आंसर बना लो। अगला क्वेश्चन 27 नंबर चल रहा है मित्रों, आपसे कह रहा है क्या निम्नलिखित में से कौन सी भाषा बानवे संविधान संशोधन अधिनियम के तहत भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं की गई थी? नाम मैथिली का है, संथाली का है, बोडो का है और कन्नड़ का नाम दे दिया गया। तो मित्रों कन्नड़ का संबंध बानवेवें संविधान संशोधन से नहीं है, बाकी बोडो, मैथिली, संथाली आपके बानवेवें संविधान संशोधन से आई है। तो राइट आंसर डी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन 28 नंबर आएगा, आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट पश्चिमी घाट से मिलती है? नाम पलानी पहाड़ी का है, महेंद्रगिरी पहाड़ी का है, नीलगिरी पहाड़ी का है और शिवराय पहाड़ी का दे दिया गया। कौन सी पहाड़ी है जिसमें पूर्वी घाट पश्चिमी घाट से मिलता है? पूर्वी घाट अगर पश्चिमी घाट से मिल रहा है मित्रों तो नीलगिरी की पहाड़ी है। राइट आंसर हमें सी के साथ देना है, C is the right answer लगाना है। अगला क्वेश्चन चला जाए तो अपना अगला क्वेश्चन 29 नंबर आता है। कह रहा है भारत की जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या निम्नलिखित नगरीय युग में से किसमें दर्ज की गई? दिल्ली और चेन्नई में मैक्सिमम जनसंख्या है, दिल्ली और कोलकाता में है, दिल्ली और मुंबई में है या फिर मुंबई और चेन्नई में है। 2011 के अकॉर्डिंग पूछा गया है मित्रों, तो दिल्ली और मुंबई शहर में मैक्सिमम जनसंख्या का रिकॉर्ड है। राइट आंसर आपको सी के साथ लगाना है, C is the right answer finally बना लेना है, C is the right answer लगा लो। अगला क्वेश्चन तीस नंबर आता है, प्रश्न संख्या तीस की बारी होगी। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में काफी का सबसे बड़ा उत्पादक है? नाम केरला का है, कर्नाटका का है, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश का नाम दिया गया। कौन सा राज्य है जो भारत में काफी का सबसे बड़ा उत्पादक है? काफी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कर्नाटका है मित्रों। राइट आंसर सी के साथ हमें देना है, C is the right answer बना लेना है। और आगे चलते हैं, थर्टी वन नंबर आता है, आपसे पूछा जा रहा है पुलिस अनुसंधान और विकास ब्यूरो के तत्वावधान में निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान स्थापित किया गया था? नाम सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी स्थापित हुआ, या केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी स्थापित हुआ, या राष्ट्रीय जांच एजेंसी जो है स्थापित हुआ, या फिर आंतरिक सुरक्षा अकादमी स्थापित हुआ। पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो के तत्वावधान में फाइनली क्या स्थापित होता है, कौन सा संस्थान आता है मित्रों? तो केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी। राइट आंसर बी के साथ बनेगा, B is the right answer finally लगाना पड़ जाएगा। और आगे चलें, थर्टी टू नंबर क्वेश्चन से आपकी स्क्रीन पे है, आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से लेडी विथ अ लैंप ये उपाधि दी गई थी मैडम कामा को दी गई थी, एनी बेसेंट को दी गई थी, फ्लोरेंस नाइटेंगल को दी गई थी या फिर सरोजनी नायडू को दी गई थी। आपसे लेडी विद अ लैंप की बात हो रही है, ये उपाधि किसे दी गई? तो लेडी विद अ लैंप की अगर बात करते हैं तो फ्लोरेंस नाइटेंगल को ये उपाधि दी गई थी। राइट आंसर बी के साथ बनेगा, B is the right answer लगाएंगे। अगला क्वेश्चन तैंतीस नंबर आएगा, आपसे कह रहा है फेमिना मिस इंडिया 2022 का ताज किसे चुना गया? फेमिना मिस इंडिया 2022 का जो ताज है वो किसे चुना गया? नाम मनासा वाराणसी का है, रूबल शेखावटी का है और सिनाता चौहान का है, सनी शेट्टी का नाम दे दिया गया। फेमिना मिस इंडिया 2022 का ताज जो है वो किसे चुना जाता है? राइट आंसर सनी शेट्टी का आता है। सही जवाब हमें डी के साथ देना पड़ता है, D is the right answer लगाते हैं। अगला क्वेश्चन 34 नंबर आता है, क्या कह रहा है आपसे? डेविस कप का संबंध किस खेल से है? नाम क्रिकेट का है, बैडमिंटन का है, लॉन टेनिस का है और टेबल टेनिस का नाम दिया गया। डेविस कप का संबंध किस खेल से है? अगर डेविस कप की बात आती है मित्रों, सही जवाब लाल टेनिस बनता है, इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आए तो बी के साथ आंसर्स लगाना, B is the right answers बना लेना। अगला क्वेश्चन 35 नंबर आएगा, पूछा गया किस राज्य सरकार ने राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत एक वर्ष के लिए मुफ्त चावल प्रदान किया? नाम छत्तीसगढ़ का है, उड़ीसा का है, झारखंड और पंजाब का नाम दिया गया। राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत एक वर्ष के लिए मुफ्त में चावल कौन सा सरकार बांटा मित्रों? तो उड़ीसा सरकार ने बांटा। राइट आंसर सी के साथ लगाओ, C is the right answer बनाओ। आगे चलते हैं, 36 नंबर है, किसी पेज को सर्वर पर कॉपी करना डाटा डाट पेज कहलाता है, क्रिएटिंग कहलाता है, अपलोडिंग कहलाता है, सेविंग कहलाता है या फिर डाउनलोडिंग कहलाता है। कोई पेज है सर्वर पे कॉपी करना, वो पेज के लिए क्या बनता है मित्रों? तो वो पेज के लिए फाइनली अपलोडिंग हो जाता है, अपलोडिंग पेज कहलाता है। तो राइट आंसर हमें बी के साथ यहाँ देना है, B is the right answer लगा लेना है। अगला क्वेश्चन आता है 37 नंबर है, आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है मित्रों, हमारे देश के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें पानी की मांग और खपत सबसे अधिक है? औद्योगिक क्षेत्र में, कृषि क्षेत्र में, घरेलू क्षेत्र में या फिर होटल वाले बेल्ट में? कौन से क्षेत्र में पानी की मांग का खपत जो है वो मैक्सिमम है? तो सही जवाब कृषि क्षेत्र में पानी की डिमांड ज्यादा है मित्रों। राइट आंसर आप सी के साथ लगा। आपसे कह रहा है पाकिस्तान की मांग को लेकर के मुस्लिम लीग ने किस तारीख को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था? नाम 14 अगस्त 1946 का है, 15 अगस्त 1946 का है, 16 अगस्त 1946 का है और 20 अगस्त 1946 का नाम दे दिया गया। मुस्लिम लीग ने फाइनली प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया तो 16 अगस्त की डेट थी, 1946 का सन था। सही जवाब आप सी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन देखेंगे आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है शरीर का तापमान या शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? नाम स्पाइनल कॉर्ड का है, हाइपोथैलेमस का है, सेरिबेलम का है और पिट्यूटरी का नाम दे दिया गया। आपसे शरीर का टेम्परेचर पूछा जा रहा है कहाँ पे कंट्रोल होता है, कहाँ पे नियंत्रित होता है, तो हाइपोथैलेमस सही जवाब बनता है। राइट आंसर हमें सी के साथ लगाना है, C is the right answer बना लेना है।
आगे चलते हैं, तीन नंबर क्वेश्चन है, यूपीएससी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्ति मिली? नाम मनोज सैनी का है, प्रदीप कुमार जोशी का है, सत्य ईश्वरन का है और विकास कुमार का नाम दे दिया गया। यूपीएससी के अध्यक्ष के रूप में जो नियुक्ति मिली थी मनोज सैनी को मिली थी। अभी लेटेस्ट में आप पूजा खेड़कर का एक केस देखे होंगे, उसमें खूब ज़्यादा विवादों में रहे। उससे पहले ये मनोज सैनी जी अपना अध्यक्ष पद का इस्तीफा दे दिए हैं, हालांकि अभी स्वीकार नहीं हुआ है, स्वीकार होता है तो कोई नया अध्यक्ष बन जाएगा। राइट आंसर सभी फिलहाल फर्स्ट के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन चार नंबर आता है, प्रश्न संख्या चार की बात होती है, यौगिक कौन सा समूह सामान्य सूत्र सही होगा? आपसे पूछा जा रहा है चार यौगिक का नाम दिया गया, उसमें से कौन सा सूत्र सही है? तो alkanes C N H two N और अल्केन्स का नाम दिया गया, उसमें C N H two N minus one. आपसे पूछा गया कौन सा विकल्प सही है? तो मित्रों C N H two N एकदम सही है, यानी केवल और केवल विकल्प एक सही है, बाकी ऑप्शन सही नहीं है। तो बी के साथ आप गोला काला कर लो, यहाँ पे आपको ऑप्शंस कई सारे दिए गए। केवल दो नंबर सही था, नहीं। केवल एक नंबर सही था, हाँ। ना तो एक ना ही दो, ऐसा भी नहीं था। और एक और दो दोनों सही थे, नहीं, ऐसा भी नहीं था। तो सही जवाब आप बी के साथ गोला काला करना। अगला क्वेश्चन पाँच नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति बिजनौर जिले के ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है? नाम बुक्सा का है, महीगीर का है, थारू का है और खरवार का नाम दे दिया गया। उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति है जो बिजनौर जिले के ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है? बिजनौर जिला ग्रामीण क्षेत्र निवास करने वाली जो जनजाति है वो खरवार है। सही जवाब डी के साथ लगाएंगे, D is the right answer बनाएंगे। अगला क्वेश्चन छह नंबर लाते हैं। आपसे पूछा गया निम्नलिखित यौगिक सूत्र में से कौन सा युग्म सही है? यौगिक सूत्र में आपको बताना है कौन सा युग्म एकदम सही बैठ रहा है मित्रों। तो सही जवाब क्या बनेगा? हाइड्रोजन क्लोराइड H two C L और हाइड्रोजन सल्फाइड H two S two. केवल एक दो सही है, ना तो एक ना ही दो सही है, केवल एक सही है या फिर एक और दो दोनों सही है। आपसे पूछा गया कौन सा विकल्प सही है मित्रों, तो ना तो एक सही है ना ही दो सही है, इसलिए राइट आंसर्स की जब बारी आए तो आप बी के साथ लगाना, B is the right answer finally बना लेना। आगे चलते हैं, सात नंबर क्वेश्चन आता है, प्यारा क्वेश्चन है मित्रों। आपसे कह रहा है दिसंबर दो हज़ार, सॉरी, दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस में अखिल भारतीय समाजवादी युवा आंदोलन का गठन हुआ, इसके अध्यक्ष कौन बने? रासबिहारी बोस, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू या फिर राम मनोहर लोहिया। उन्नीस सौ अट्ठाईस में अखिल भारतीय समाजवादी युवा आंदोलन का जो नेतृत्व करता रहे उसका नाम राम मनोहर लोहिया बना मित्रों। राइट आंसर टी के साथ लगाना है, D is the right answer बनाना है। अगला क्वेश्चन आठ नंबर आता है, आपसे पूछा गया भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सिंध में स्वराज सेना का गठन कर लिया गया था, यह संगठन किसके नेतृत्व में बना था? नाम रामनाथ गढ़वानी का दिया गया है, निरंजन लालवाणी का दिया गया, हेमू कालानी का दिया गया और अब्दुल बाकर का नाम दे दिया गया। स्वराज सेना का जो गठन होता है, स्वराज सेना का गठन कौन करता है मित्रों? तो सही जवाब अब्दुल बाकर बनते हैं, राइट आंसर डी के साथ बनता है, D is the right answer लगाएंगे। अगला क्वेश्चन नौ नंबर आएगा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं है? नाम मानस का है, महानदी का है, केमेंग का है और सुबनसिरी का नाम दे दिया गया। कौन सा नदी है जो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं है? राइट आंसर्स बनेगी महानदी। राइट आंसर्स आप सी के साथ लगाना, C is the right answers बना लेना। दस नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में है, नाम साठ लोकसभा सीट है, सत्तर लोकसभा सीट है, अस्सी लोकसभा सीट है या फिर नब्बे लोकसभा सीट है। उत्तर प्रदेश में जो लोकसभा सीटों का प्रतिनिधित्व है मित्रों, वो अस्सी लोकसभा सीटों का है। राइट आंसर हम लोकसभा में अस्सी, राज्यसभा में इकतीस याद रखना। अगला क्वेश्चन चलते हैं, ग्यारह नंबर होता है, आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है धूरिया लोक नृत्य यानी फोल्क डांस है, पूर्वांचल का है, बुंदेलखंड का है, अवध का है या फिर रुहेलखंड का है। धूरिया लोक नृत्य कहाँ होता है मित्रों? तो बुंदेलखंड वाले बेल्ट में मनाया जाता है। राइट आंसर सी के साथ लगाओ, C is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर आता है, आपसे पूछा गया आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है। आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है विवर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण, परावर्तन के कारण या फिर अपवर्तन के कारण। आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है मित्रों, तो आकाश का रंग जो नीला प्रतीत होगा वो प्रकीर्णन के कारण होगा, इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आए तो आप बी के साथ आंसर्स लगाओ, B is the right answers बनेगा। अगला क्वेश्चन थर्टीन नंबर आएगा, पूछा गया कुचिपुड़ी नृत्य के प्रतिपादन का श्रेय निम्नलिखित में से किसे दिया जाता है? नाम शोभना नारायण का है, हरिप्रसाद निंदुदीर का है, शोभना नायडू का है और प्रेरणा श्रीमाली का नाम दे दिया गया है। कुचिपुड़ी नृत्य के प्रोत्साहन का जो श्रेय है या प्रतिपादन का जो श्रेय है वो किसे दिया जाता है मित्रों? तो राइट आंसर्स शोभना नायडू बनते हैं। राइट आंसर सी के साथ लगाना, C is the right answer गोला काला करना मित्रों। अपनी तैयारी को परखो और देखो कितने क्वेश्चन सही जाते हैं। अगला क्वेश्चन फोर्टीन नंबर है, कुंभ का मेला मध्य प्रदेश के किन शहरों में लगता है? नाम ग्वालियर का है, उज्जैन का है, भोपाल और इंदौर का नाम दिया गया। कुंभ का मेला मध्य प्रदेश में कहाँ लगता है मित्रों? तो उज्जैन में लगता है। राइट आंसर आप सी के साथ लगाओ, C is the right answer finally बनाओ। और आगे चलते हैं, पंद्रह नंबर क्वेश्चन आता है, भारत का पहला जल मेट्रो कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो भारत का पहला जो जल मेट्रो है मित्रों, मुंबई, कोच्चि, गोवा और विशाखापत्तनम का नाम दिया गया। कहाँ स्टार्ट होगा? तो ये कोच्चि में स्टार्ट होगा, इसलिए जब राइट आंसर्स की बारी आएगी तो आपको सी के साथ आंसर्स देना है, C is the right answers लगाना है। आगे चलते हैं, सोलह नंबर क्वेश्चन आता है, आपसे पूछा गया ease of doing business report किस संगठन द्वारा प्रकाशित किया जाता है? नाम आईएमएफ का है, वर्ल्ड बैंक का है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का है और वर्ल्ड कस्टमर ऑर्गेनाइजेशन का नाम दे दिया गया। Ease of doing business report में फाइनली कौन सा संगठन जो है पार्टिसिपेट करता है, कौन सा संगठन इसे रिलीज करता है? तो नाम वर्ल्ड बैंक का बनता है मित्रों। सही जवाब हमें बी के साथ देना है, B is the right answers लगा लेना है। अगला क्वेश्चन आएगा, सत्रह नंबर होगा, आपसे कह रहा है मैड्रिड किसकी राजधानी है? नाम फिलीपींस का है, मालदीव का है, यूनाइटेड किंगडम का है और स्पेन का नाम दिया गया। मैड्रिड किसकी राजधानी है मित्रों? तो मैड्रिड आपके स्पेन की राजधानी है। ऐसे आपसे तिराना पूछे तो आप अल्बानिया की राजधानी लगाइएगा, आपसे ब्रुसेल्स पूछे तो आप बेल्जियम की राजधानी लगाइएगा, आपसे मनामा पूछे तो आप बहरीन की राजधानी लगाइएगा और आपसे थिम्फू पूछे तो आप भूटान की राजधानी मित्रों लगाइएगा। भारत देश की राजधानी तो आप जानते ही हैं कि क्या है, दिल्ली है, लखनऊ है, कोलकाता है, जल्दी बताओ। अगला क्वेश्चन अट्ठारह नंबर है। आपसे कह रहा है उत्तर प्रदेश के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बने, सबसे कम उम्र के अखिलेश यादव हैं, गोविंद बल्लभ पंत हैं, पीबी सिंह हैं या फिर कमलापति त्रिपाठी हैं। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आंसर्स बनेगा तो अखिलेश यादव आंसर्स बन जाएंगे। First is the right answers हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आएगा उन्नीस नंबर होगा, आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है दो अक्टूबर को, तीस अक्टूबर को, पंद्रह अगस्त को या फिर चौदह नवंबर को। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस जो मनाया जाता है मित्रों वो दो अक्टूबर को मनाया जाता है। राइट आंसर आप फर्स्ट के साथ लगाना। अगला क्वेश्चन बीस नंबर आएगा। पूछा गया जयनगर कुर्था सीमा पर रेल लिंक के संदर्भ में कुर्था किस देश में स्थित है? नाम नेपाल का है, बांग्लादेश का है, भूटान और श्रीलंका का नाम दिया गया। जयनगर कुर्था सीमा पार रेल लिंक का जो संदर्भ है मित्रों वो कुर्था क्षेत्र में है। वो कुर्था कहाँ लोकेटेड है? तो कुर्था आपके नेपाल में है, इसलिए राइट आंसर्स नेपाल लगाओ, फर्स्ट के साथ आंसर्स बनाओ। अगला क्वेश्चन आपका 21 नंबर आएगा, सही युग्म का चयन कीजिए। सही युग्म आपको बताना है, चार ऑप्शंस दिए गए, इसमें से आपको सही युग्म के बारे में बताना है। तेल व प्राकृतिक गैस नई दिल्ली आया है। आपसे खनिज अन्वेषण निगम लिमिटेड की बात हो हैदराबाद है। राष्ट्रीय खनिज विकास की बात हो तो वो आपका भुवनेश्वर लिखा है, और राष्ट्रीय एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड की बात हो तो नागपुर लिखा है। सही युग्म कौन सा है मित्रों? तो तेल और प्राकृतिक गैस आयोग जो है वो आपके न्यू दिल्ली में ही है। राइट आंसर आप फर्स्ट के साथ लगा लो, A is the right answer बना लो। अगला क्वेश्चन बाईस नंबर आता है। प्रश्न संख्या बाईस की बात करते हैं। भारत में पंचायती राज की स्थापना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम प्रतिपादित किया गया या प्रदान किया गया? नाम चौहत्तरवां है, तिरपनवां है, बानबेवां है या फिर तिहत्तरवां है। भारत में पंचायती राज की स्थापना के लिए कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम प्रतिपादित किया गया? मित्रों संविधान संशोधन अधिनियम तिहत्तरवां आता है। राइट आंसर आपको डी के साथ लगाना पड़ता है। अगला क्वेश्चन आपका तेईस नंबर आता है। पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पाकिस्तान के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? नाम पंजाब का आया, नाम हरियाणा का आया, नाम गुजरात का आया, नाम राजस्थान का आया है। कौन सा राज्य है जो पाकिस्तान से अपनी सीमा साझा नहीं करता? मित्रों आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, नक्शा देखना, हरियाणा कभी आपसे नहीं जुड़ेगा पाकिस्तान से। तो राइट आंसर आप सी के साथ लगाओ, C is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फोर नंबर आएगा। आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा पश्चिम बंगाल का पड़ोसी राज्य नहीं है? नाम मेघालय का है, सिक्किम का है, झारखंड का है और उड़ीसा का नाम दिया गया। पश्चिम बंगाल का पड़ोसी देश या पड़ोसी राज्य कौन सा नहीं है? तो मित्रों मेघालय नहीं है। आप जब मेघालय को देखते हो तो आप जानते हो मेघालय किधर पड़ता है। मणिपुर इधर है, नागालैंड इधर है, हिमाचल प्रदेश इधर है। मेघालय कहाँ है? शिलांग इसकी राजधानी है, बांग्लादेश के पास होता है। ठीक है, तो सही जवाब आप मेघालय लगा लो। अगला क्वेश्चन आता है पच्चीस नंबर है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस संशोधन ने पंचायतों को वित्तीय शक्तियां प्रदान की और स्थानीय सरकार को मजबूत करने की मदद की? तिरसठवां संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, चौसठवां संविधान संशोधन और चौहत्तरवां संविधान संशोधन।
किस संशोधन ने पंचायतों को वित्तीय शक्तियाँ प्रदान की हैं और स्थानीय सरकार को मजबूत करने में मदद की है? आपसे पूछा जा रहा है संविधान संशोधन कौन सा है मित्रों, तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था। राइट आंसर हमें सी के साथ लगाना पड़ता है, C is the right answer बना लो। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स नंबर देखेंगे। आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा पश्चिमी घाटों के लिए प्रयुक्त स्थानीय नाम नहीं है? नाम केरल का अन्नामलाई पहाड़ी है, कर्नाटका का नीलगिरी पहाड़ी है, तमिलनाडु का इलायची पहाड़ी है और महाराष्ट्र का सह्याद्री पहाड़ी दे दिया गया। कौन सा पश्चिमी घाट के लिए प्रयुक्त स्थानीय नाम सही नहीं होगा मित्रों? तो राइट आंसर तमिलनाडु की इलायची पहाड़ी राइट आंसर बनेगा। सी के साथ सही जवाब यहाँ पे बनाना पड़ जाएगा। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन सत्ताईस नंबर आता है। निम्नलिखित राज्य में साक्षरता दर किस राज्य में सबसे अधिक है? नाम उड़ीसा का है, महाराष्ट्र का है, पंजाब और मिजोरम का नाम दिया गया। साक्षरता दर किस राज्य में मैक्सिमम है मित्रों, सबसे अधिक है? तो साक्षरता दर के मामले में मिजोरम इन चारों ऑप्शंस में एकदम फिट बैठेगा, सबसे ज़्यादा साक्षर राज्य बनेगा। डी के साथ आंसर्स लगा लो। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी एट नंबर आता है। एशिया का सबसे बड़ा थोक मसाला बाजार कहाँ स्थित है? दिल्ली में है, कोलकाता में है, बेंगलुरु में है या फिर अहमदाबाद में? एशिया का सबसे बड़ा थोक मसाला बाजार कहाँ स्थित है मित्रों? तो थोक का मसाला बाजार जो है वो दिल्ली में आता है। राइट आंसर फर्स्ट के साथ बनता है, A is the right answer आपको लगाना है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन नंबर जाएगा। आपसे कह रहा दिए गए पुलिस के रैंक को निचले क्रम में उच्च क्रम में व्यवस्थित करो। निचले से उच्च क्रम में आपको व्यवस्थित करना है मित्रों। ऑप्शंस में पुलिस के सभी अधिकारियों के नाम दिए गए हैं। आपसे पूछा जा रहा है हेड कांस्टेबल, फिर इंस्पेक्टर, फिर पुलिस उप महानिरीक्षक, फिर सहायक पुलिस उपायुक्त अधीक्षक आते हैं, या फिर पहले हेड कांस्टेबल आएंगे, फिर इंस्पेक्टर आएंगे, फिर सहायक उप पुलिस अधीक्षक आएंगे, फिर पुलिस उप महानिरीक्षक आएंगे। या तो हेड कांस्टेबल आएंगे, फिर पुलिस उप महानिरीक्षक आएंगे, फिर इंस्पेक्टर आएंगे, फिर सहायक उप पुलिस अधीक्षक आएंगे, या फिर पुलिस उप महानिरीक्षक आएंगे, फिर हेड कांस्टेबल आएंगे, फिर इंस्पेक्टर साहब आएंगे, फिर सहायक उप पुलिस अधीक्षक आएंगे। आपको बताना है कौन सा विकल्प एकदम फिट बैठेगा। तो पहले हेड कांस्टेबल आएगा मित्रों, पुलिस से एबव होता है हेड कांस्टेबल, फिर पुलिस उप महानिरीक्षक आ जाएंगे, फिर इंस्पेक्टर साहब आ जाएंगे, फिर सहायक उप पुलिस अधीक्षक आ जाएंगे। तो राइट आंसर यहाँ क्या बैठेगा, ये वाला? अरे नहीं भाई, हेड कांस्टेबल फिर इंस्पेक्टर आएंगे, हेड कांस्टेबल के बाद इंस्पेक्टर होते हैं, फिर सहायक उप पुलिस अधीक्षक होते हैं, फिर पुलिस महानिरीक्षक होते हैं। तो राइट आंसर बी के साथ लगाना याद रखना। अगला क्वेश्चन तीस नंबर आएगा, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसे भारतीय सिनेमा के पिता के रूप में जाना जाता है? भारतीय सिनेमा का फादर कौन है? राज कपूर हैं, दादा साहब फाल्के हैं, पृथ्वीराज कपूर हैं या फिर सत्यजीत रे हैं। तो मित्रों भारतीय फिल्म का जो है, भारतीय टेलीविजन का नहीं, भारतीय सिनेमा का पूछा जा रहा है, उनके फादर दादा साहब फाल्के हैं। तो राइट आंसर आपको सी के साथ लगाना है, C is the right answer बना लेना है।
अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, अड़सठवें फ़िल्म राष्ट्रीय पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार किसने जीता है? नाम मणि रत्नम का है, सुधा कोंगार प्रसाद का है, सच्चिदानंद का है और ओम राउत का नाम दे दिया गया। अड़सठवें राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का जो पुरस्कार है वो कौन जीतता है मित्रों? तो सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के रूप में सच्चिदानंद का नाम आता है। राइट आंसर बी के साथ लगा लो, B is the right answer बना लो। अगला क्वेश्चन बत्तीस नंबर आता है, आपसे पूछा गया खेलकूद में उत्कृष्टता के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? जमुनालाल बजाज पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, टैगोर पुरस्कार या फिर मूर्ति देवी पुरस्कार। खेलकूद में बढ़िया काम करोगे, उत्कृष्टता काम करोगे तो आपको अर्जुन पुरस्कार से नवाज़ दिया जाएगा। आपके गुरुजी जिसे प्रशिक्षण दे रहे होंगे उन्हें अगर दिया जाए उत्कृष्टता के लिए तो उनके लिए कौन सा पुरस्कार है? द्रोणाचार्य आता है। तो सही जवाब यहाँ बी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन तैंतीस नंबर आता है, पूछा गया सहर्ष सहर्ष विशेष शिक्षा कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? नाम तेलंगाना का है, सिक्किम का है, त्रिपुरा का है और अरुणाचल प्रदेश का नाम दिया गया। सहर्ष विशेष शिक्षा कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया? तो राज्य सरकार का नाम तेलंगाना से जुड़ेगा। सही जवाब आपको फर्स्ट के साथ लगाना पड़ेगा। A is the right answer लगा लो मित्रों। अगला क्वेश्चन थर्टी फोर नंबर आ रहा है। एक वेबसाइट जिसमें किसी लेखक या लेखक के समूह ने अपने अनुभव, टिप्पणी, राय आदि को है डाटा डाट रूप में जाना जाता है। तो अपना राय वाय ईमेल पे देते हैं, इंस्टा मैसेंजर पे देते हैं, ब्लॉग पे देते हैं या फिर वायरस पे दे देते हैं। कौन सी वेबसाइट ऐसी है? तो मित्रों आप जानते हैं बी एल ओ जी। ब्लॉग पे फाइनली अपनी राय दे सकते हैं, अपने अनुभव शेयर कर सकते हैं, अपनी टिप्पणी दे सकते हैं। तो सही जवाब आप सी के साथ लगाओ, C is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन आएगा थर्टी फाइव नंबर होगा मित्रों। आपसे क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल सूखा सहिष्णु फसल है? बाजरा है, चावल है, गन्ना है, जूट का नाम दे दिया गया। आपसे पूछ लिया गया कौन सी फसल है जो सूखा सहिष्णु फसल है मित्रों। अगर सही जवाब की बात आएगी तो बाजरा आंसर्स बनेगा, first is the right answer यहाँ पे लगाना पड़ जाएगा। और आगे चलेंगे, थर्टी सिक्स नंबर आएगा। आपसे पूछा गया खनिज और इसकी साइड के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है मित्रों। नाम लौह अयस्क और बेलाडेला का दिया गया, सिल्वर जावरा का दिया गया, कोल झरिया का दिया गया और बॉक्साइट खेतड़ी का नाम दे दिया गया। खनिज और इसकी साइड के संबंध में कौन सा आपका गलत ऑप्शन दिखाई देता है? तो राइट आंसर बॉक्साइट खेतड़ी लगा रहे हो, ये गलत ऑप्शन है। डी के साथ आप आंसर गोला काला करना। अगला क्वेश्चन सैंतीस नंबर आएगा। भारत में लाख का सबसे अधिक उत्पादन होता है, छत्तीसगढ़ में, पश्चिम बंगाल में, झारखंड में या फिर गुजरात में। भारत में लाख का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है मित्रों? तो गुजरात प्रांत में होता है। डी के साथ आप आंसर्स लगाओ, D is the right answer.
कितने क्वेश्चंस मित्रों आप लोगों के सही गए हैं आपको ये ज़रूर बताना है। 180 प्लस क्वेश्चंस का ये टेस्ट था, ईमानदारी के साथ बताइएगा कितने क्वेश्चंस आपने सही किए हैं। माइनस मार्किंग का भी प्रावधान होता है। आप जब ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट सॉल्व करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करेंगे क्वेश्चंस का, तब जाके आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही भी कर पाएंगे। अन्यथा आप जानते हैं माइनस मार्किंग में होता क्या है कि लोग माइनस में भी नंबर पा जाते हैं कभी-कभी। तो तुक्का भी उतना ही लगाइएगा जितना आपको चलता हो, जितना आपको आता हो, कि आप ऑप्शंस काट करके, जैसे ए बी सी डी यहाँ चार ऑप्शंस वाला खेल है, अगर आप तुक्का मारना ही चाहते हैं तो पहले दो ऑप्शंस काटना सीखो कि ए और डी नहीं है, ए और डी जब नहीं है तो बी और सी में है, और बी और सी में अगर सही जाने के हम प्रायिकता की बात करेंगे तो पचास प्रतिशत है, तो इसमें आपका तुक्का भी काम कर जाता है। और बहुत बार होता क्या है कि लोग जो है चारों में से तुक्का मारते हैं, एक भी ऑप्शन को नहीं काट पाते हैं, फिर तुक्का मारते हैं, तो कभी-कभी वो माइनस में भी नंबर शो करता है लोगों का। इसलिए तुक्का ढंग से मारिएगा, निश्चित रूप से आप बेटर करेंगे। तो वीडियो पसंद आया होगा हमें उम्मीद है, तो अपने इष्ट मित्र तक जरूर शेयर करना जिससे वो लोग भी लाभान्वित हो पाएँ। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले और आप चैनल का भरपूर लाभ टाइम से ले सकें। मिलते हैं छोड़ में, तब तक के लिए दिल से सल्यूट, जय हिंद।